लूका रचित्व सुसमचार अध्याए एक इसलिए कि बहुतों ने उन बातों का जो हमारे बीच में बीती हैं, एतिहास लिखने में हाथ लगाया है, जैसा कि उन्होंने जो पहले ही से इन बातों के देखने वाले और वचन के सेवक थे, हम तक पहुँचाया। इसलिए हे श्रिमान थियुफिलस, मुझे भी ये उचित मालू हुआ, कि उन सब बातों का संपूर्ण हाल आरम से ठीक ठीक जाच करके उन्हें तेरे लिए क्रमान उसार लिखों, कि तु यह जान ले, कि वे बातें जिनकी तुने शिक्षा पाई है, कैसी अटल हैं। यहुदियों के राजा हेरुदेश के समय, अभिहा के दल में जकरिया नाम का एक याजक था, और उसकी पत्नी हारून के वंश की थी, जिसका नाम इली शिबा था, और वे दोनों परमेश्वर के सामने धर्मी थे, और प्रभु की सारी आग्याओं और विधियों पर परमेश्वर के सामने याजक का काम करता था, तो याजकों की रिती के अनुसार उसके नाम पर चिठी निकली, कि प्रभु के मंदिर में जाकर धूप जलाए, और धूप जलाने के समय, लोगों की सारी मंदली बाहर प्रार्थना कर रही थी, कि प्रभु का एक धूप की वेदी की दाहिनी और खड़ा हुआ उसको दिखाई दिया, और जकर्या देखकर घबराया, और उस पर बड़ा भैचा गया, परन्तु स्वर्गदूत ने उससे कहा, हे जकर्या, भैभीत नहो, क्योंकि तेरी प्रार्थना सुन ली गई है, और तेरी पतनी इलिश के कारण आनन्दित होंगे, क्योंकि वे प्रभू के सामने महान होगा, और दाखरस और मदिरा कभी न पिएगा, और अपनी माता के गर्भी से पवित्र आत्मा से परपूर्ण हो जाएगा, और इस्रालियों में से भहतेरों को उनके प्रभू परमेशर की ओर फेरेगा, वे आग्या न मानने वालों को धर्मियों की समझ पर लाए, और प्रभू के लिए एक योग्य प्रजा तयार करे, जकरिया ने स्वर्दूत से पूछा, यह मैं कैसे जानू, क्योंकि मैं तो बुढ़ा हूँ, और मेरी पतनी भी बुढ़ी हो गई है, स्वर्दूत ने उसको उत जा गया हूँ, और देख, जिस दिन तक ये बातें पूरी न हो ले, उस दिन तक तु मौन रहेगा, और बोल न सकेगा, इसलिए कि तुने मेरी बातों को, जो अपने समय पर पूरी होंगी, प्रतीती न की, और लोग जकरिया की बाट देखते रहे, और अचंभा करने लगे कि उसे मंदिर में ऐसी देर क्यों लगी, जब वे बाहर आया, तो उनसे बोल न सका, सुवे जान गए, कि उसने मंदिर में कोई दर्शन पाया है, और वे उनसे संकेत करता रहा, और गूंगा रह गया, जब उसकी सेवा के दिन पूरे हुए, तो वे अपने घर चला गया, इ मनुश्यों में मेरा अपमान दूर करने के लिए, प्रभू ने इन दिनों में क्रपा दर्श्ट्री करके मेरे लिए ऐसा किया है, छटवे महिने में परमेश्वर की ओर से, जिब्राईल स्वर्गदूत गलील के नासरत नगर में एक कुवारी के पास भेजा गया, जिसकी मं यूसुफ नाम दावुद के घराने के एक पुरुष से हुई थी, उस कुवारी का नाम मरियम था, और स्वर्गदूत ने उसके पास भीतर आकर कहा, आनंद और जै तेरी हो, जिस पर ईश्वर का अनुग्र हुआ है, प्रभू तेरे साथ है। वह उस वचन से बहुत खबर गई, और सोचन लगी कि यह किस प्रकार का अभिवादन है। स्वर्गदूत ने उससे कहा, हे मरियम, भैभीत न हो, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह तुझ पर हुआ है, और देख, तू गर्भवती होगी, और तेरे एक पुत्र उत्पन होगा, तू उत्तर नाम यीश रखना, वै महान होगा, और परमपरधान का पुत्र कहलाएगा, और प्रभु परमेशर उसके पिता दावुद का सिहासन उसको देगा, और वै याकूब के घराने पर सदा राज्ज करेगा, और उसके राज्ज का अंत न होगा। मरियम ने स्वर्गदूत से कहा, यह क्यों मैं तो पुरुष को जानती ही नहीं। स्वर्गदूत ने उसको उतर दिया कि पवित्र आत्मा तुझ पर उतरेगा और परमपरदान की सामर्थ तुझ पर छाय करेगी। इसलिए वह पवित्र जो उत्पन होने वाला है परमेश्वर का पुत्र कहलाएगा। और देख और तेरी कुटुम्बनी इलिश्वा के भी बुढ़ापे में पुत्र होने वाला है यह उसका जो बांज कहलाती थी छटवा महिना है क्योंकि जो वचन परमेश्वर की ओर से होता है वह प्रभाव रहित नहीं होता। मरियम ने कहा देख मैं प्रभू की दासी हूँ मुझे तेरे वचन के उन्मसार हो तब स्वर्ग दूत उसके पास से चला गया। शब्द से पुकार कर कहा तूस्त्रियों में धन्य है और तेरे पेट का फल धन्य है। और यह अनुग्र मुझे कहां से हुआ कि मेरे प्रभू की माता मेरे पास आई और देख जो ही तेरे नमसकार का शब्द मेरे कानों में पड़ा, तो ही बच्चा मेरे पेट में आनन से उचल पड़ा और धन्य है वह जिसने विश्वास किया कि जो बातें प्रभु की ओर से उससे कही गई वे पूरी होंगी। मेरे लिए बड़े बड़े काम किये हैं और उसका नाम पवित्र है और उसकी दया उन पर जो उससे डरते हैं पीली से पीली तक बनी रहती है। उसने अपना भुजबल दिखाया और जो अपने आपको बड़ा समझते थे उन्हें तितर बितर किया। उसने बलवानों को सिहासनों से गिरा दिया और दीनों को उचा किया। उसने भूकों को अच्छी वस्तुओं से तरप्त किया और धनवानों को छूचे हाथ निकाल दिया। उसने अपने सेवक इसराइल को संभाल लिया कि अपनी उस दिया को समरण करे जो इबराहीम और उसके वंश पर सदा रहेगी। जैसा उसने हमारे बाप दादों से कहा था। मरियम लगभग तीन महिने उसके साथ रहकर अपने घर लोट गई। तब इलिशिबा के जन्ने का समय पूरा हुआ और वह पुत्र जनी। उसके पडोसियों और कुटुम्बियों ने यह सुनकर कि प्रभु ने उस पर बड़ी दिया की है उसके साथ आनंदित हुए। और ऐसा हुआ कि आठवे दिन बेबालत का खतना करने आए और उसका नाम उसके पिता के नाम पर जकरियाह रखने लगे। और उसकी माता ने उत्तर दिया कि नहीं बरन उसका नाम यहन्ना रखा जाए। और उन्होंने उससे कहा तेरे कुटुम में किसी का यह नाम नहीं। तब उन्होंने उसके पिता से संकेत करके पूछा कि तू उसका नाम क्या रखना चाहता है। और उसने लिखने की पट्टी मंगा कर लिख दिया, कि उसका नाम युहन्ना है, और सभोंने अचम्भा किया। तब उसका मुह और जीब तुरंद खुल गई, और वह बोलने और परमिश्वर का धन्यवात करने लगा। और उसके आसपास के सब रहने वालों पर भैचा गया, और उन सब बातों की चर्चा यहूदिया के सारे पहाडी देश में फैल गई, और सब सुनने वालों ने अपने अपने मन में विचार करके कहा, यह बालक कैसा होगा, क्योंकि प्रभू का हाथ उसके साथ था। पर द्रस्टी की और उनका छुटकारा किया है, और अपने सेवक दाउद के घराने में हमारे लिए एक उध्धार का सेंग निकाला, जैसे उसने अपने पवित्र भविश्दक्ताओं के द्वारा जो जगत के आदी से होते आए हैं कहा था, अर्थात हमारे शत्रुओं से औ इबराहीम से खाई थी, कि वे हमें यह देगा कि हम अपने शत्रुओं के हाथ से छूट कर उसके सामने पवित्रता और धर्मिक्ता से जीवन भर निडर रहकर उसकी सेवा करते रहें, और तू हे बालक परमप्रधान का भविश्दक्ता कहलाएगा, क्योंकि तू प्रभु क मार्ग तयार करने के लिए उसके आगे आगे चलेगा, कि उसके लोगों को उध्धार का ज्यान दे, जो उनके पापों की क्षमा से प्राप्त होता है, यह हमारे परमिश्वर की उसी बड़ी करुणा से होगा, जिसके कारण उपर से हम पर भोर का प्रकाश उदै होगा, कि अंधकार और मृत्यू की छाया में बैठने वालों को जोती दे, और हमारे पाउं को कुशल के मार्ग में सीधे चलाए, और वह बालक बढ़ता, और आत्मा में बलवंत होता गया, और इस्राइल पर प्रगट होने के दिन तक जंगलों में रहा. लूका रचित सु समचार दूसरा अध्याए उन दिनों में अगुस्तुस कैसर की ओर से आग्या निकली कि सारे जगत के लोगों के नाम लिखे जाएं. यह पहली नाम लिखाई उस समय हुई, जब कुरिनियूस सुरिया का हाकिम था, और सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने नगर को गए. सो यूसुफ भी इसलिए कि वे दाउत के घराने और वंश का था, गलील के नासरत नगर से यहूदिया में दाउत के नगर बैतलहम को गया, कि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो गर्भवती थी नाम लिखवाए. उनके वहां रहते वे उसके जन्ने के दिन पूरे हुए, और वह अपना पहिलोठा पुत्र जनी, और उसे कपड़े में लपेट कर चर्नी में रखा, क्योंकि उनके लिए सराई में जगय ना थी, और उस देश में कितने गलरिये थे, जो रात को मैदान में रहकर अपने दहुत डर गए, तब स्वर्गदूत ने उनसे कहा, मत डरो, क्योंकि देखो, मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमचार सुनाता हूँ, जो सब लोगों के लिए होगा, कि आज या दाउत के नगर में तुम्हारे लिए एक उधार करता जन्मा है, और यही मसीही प्रभू है, और इसका तुम्हारे लिए यह पता है, कि तुम एक बालक को कपड़े में लिप्टा हुआ, और चर्नी में पड़ा पाओगे, तब एका एक उस स्वर्गदूत के साथ स्वर्गदूतों का दल परमेश्वर की स्तुति करते वे, और यह कहते दिखाई दिया, कि अकाश म परमेश्वर की महिमा और प्रत्वी पर उन मनुश्यों में जिन से वे प्रसन है, शांती हो। जब स्वर्गदूत उनके पास से स्वर्ग को चले गए, तो गलरीयों ने आपस में कहा, आओ, हम बैतलहम जाकर यह बात जो हुई है, और जिसे प्रभू ने हमें बताया है, द परमेश्यों में उन से कही गई थी प्रगट की, और सब सुनने वालों ने उन बातों से जो गलरीयों ने उन से कहीं आश्चर किया, परंतु मरियम ये सब बातें अपने मन में रखकर सोचती रही, और गलरीये जैसा उन से कहा गया था, वैसा ही सब सुनकर और देखकर परम जब आठ दिन पूरे हुए और उसके खतने का समय आया तो उसका नाम यीशु रखा गया, जो स्वर्गदूत ने उसके पेट में आने से पहले कहा था, और जब मुसा की विवस्था के अनुसार उनके शुद्ध होने के दिन पूरे हुए, तो वे उसे यरुशलेम में ले पंडुकों का एक जोडा या कबूतर के दो बच्चे लाकर बलिदान करें, और देखो, यरुशलेम में शमोन नाम एक मनुश्य था, और वे मनुश्य धर्मी और भक्त था, और इस्राइल की शांती की बाट जो रहा था, और पवित्र आत्मा उस पर था, और पवित्र आत् के सिखाने से मंदिर में आया, और जब माता पिता उस बाला कीश्य को भीतर लाए, कि उसके लिए विवस्था की रीति के अनुसार करें, तो उसने उसे अपनी गोद में लिया, और परमेश्वर का धन्यवात करके कहा, हे स्वामी, अब तु अपने दास को अपने वचन के अनुसार शांती से विदा करता है, क्योंकि मेरी आखोंने तेरे उद्धार को देख लिया है, जिसे तु ने सब देशों के लोगों के सामने तयार किया है, कि वह अन्यजातियों को प्रकाश देने के लिए जोती और ते को आशीश देकर उसकी माता मर्यम से कहा, देख, वह तो इस्राइल में बहुतों के गिरने और उठने के लिए, और एक ऐसा चिन्ध होने के लिए ठहराया गया है, जिसके विरोध में बाते की जाएंगी, बरन तेरा प्राण भी तलवार से वार पार छित जाएगा, इससे बह हिर्दियों के विचार प्रगट होंगे, और आशेर के गोत्र में से हन्ना नाम फन्वेल की बेटी एक भविशु दक्तिन थी, वे बहुत बुढ़ी थी, और ब्या होने के बाद साथ वर्ष अपने पती के साथ रह पाई थी, वे 84 वर्ष से विध्वा थी, और मंदिर को न निवात करने लगी, और उन सभों से जो यरुशलेम के छुटकारे की बाट जो होते थे, उसके विश्य में बाते करने लगी, और जब ये प्रभु की विवस्था के अनुसार सब कुछ निप्टा चुके, तो गलील में अपने नगर नासरत को फिर चले गए, और बालक प्रती वर्ष फसह के पर्भ में यरुशलेम को जाया करते थे, जब वे बारह वर्ष का हुआ, तो वे पर्भ की रिती के अनुसार यरुशलेम को गए, और जब वे उन दिनों को पूरा करके लोटने लगे, तो वे लड़का ईश्यू यरुशलेम में रह गया, और यह उसक पर जब नहीं मिला, तो ढूरते ढूरते यरुशलेम को फिर लोटाए, और तीन दिन के बाद उन्होंने उसे मंदिर में उपदेशकों के बीच में बैठे, और उनकी सुनते और उनसे प्रश्न करते हुए पाया, और जितने उसकी सुन रहे थे, वे सब उसकी समझ और उसक वेवार किया, देख, तेरा पिता और मैं खुडते हुए तुझे ढूरते थे, उसने उनसे कहा, तुम मुझे क्यों ढूरते थे, क्या नहीं जानते थे, कि मुझे अपने पिता के भवन में होना अवश्य है, परन्तु जो बात उसने उनसे कही, उन्होंने उससे नहीं समझ तब है उनके साथ गया और नासरत में आया और उनके वश में रहा और उसकी माता ने ये सब बाते अपने मन में रखी और येश्यू बुद्धी और डील डॉल में और परमेश्वर और मनुश्यों के अनुग्रह में बढ़ता गया. लूका रचित सुसमचार तीसरा अध्याए कैफा महायाजक थे उस समय परमेश्वर का वचन जंगल में जकरिहा के पुत्र योहन्ना के पास पहुँचा और वे यर्दन के आसपास के सारे देश में आकर पापों की क्षमा के लिए मन फिराओ के बप्तिस्मा का प्रचार करने लगा. जैसे यशाया भश्दुत्ता के कहेवे वचनों की पुस्तक में लिखा है, कि जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हो रहा है कि प्रभु का मार्ग तयार करो, उसकी सडकें सीधी बनाओ, हर एक घाटी भर दी जाएगी, और हर एक पहाड और टीला नीचा किया और जो टेढ़ा है सीधा, और जो उचा नीचा है वह चौरस मार्ग बनेगा, और हर प्राणी परमेश्वर के उधार को देखेगा। जो भीड की भीड उससे बप्तिस्मा लेने को निकल कर आती थी, उनसे वह कहता था, हे साप के बच्चो, तुम्हें किसने जता दिया कि आने वाले क्रोध से भागो, सो मन फिराओ कि योग्य फल लाओ, और अपने अपने मन में यह ना सोचो, कि हमारा पिता इबराहीम है, क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ, कि परमेश्वर इन पत्थरों से इबराहीम के लिए संतान उत्पन कर सकता है, और अब ही कुलहारा पूछा, तो हम क्या करें? उसमें उन्हें उत्तर दिया, कि जिसके पास दो कुर्ते हों, वह उसके साथ जिसके पास नहीं है, बांट दे, और जिसके पास भोजन हो, वह भी ऐसा ही करे, और महसूल लेने वाले भी बबतिस्मा लेने आए, और उससे पूछा, कि हे गुरु, हम क्या करें? उसने उनसे कहा, जो तुम्हारे लिए ठराया गया है, उससे अधिक न लेना, और सिपाईयों ने भी उससे यह पुछा, हम क्या करें? उसने उनसे कहा, किसी पर उपद्राव न करना, और न जूटा दोश लगाना, और अपनी मजदूरी पर संतोश करना. जब लोग आस लगाए हुए थे, और सब अपने अपने मन में यहन्ना के विश्य में विचार कर रहे थे, कि क्या यही मसी तो नहीं है? तो यहन्ना ने उन सब से उत्तर में कहा, कि मैं तो तुम्हे पानी से बप्तिस्मा देता हूँ, परंतु वह आने वाला है, जो मुझ स शक्ति मान है, मैं तो इस योगी भी नहीं कि उसके जूतों का बंद खोल सकूँ, वह तुम्हे पवित्रात्मा और आग से बप्तिस्मा देगा, उसका सूप उसके हाथ में है, और वह अपना खलिहान अच्छी तरह से साफ करेगा, और गेहु को अपने खते में खटा करेग परंतु भूसी को उस आग में जो बुझने की नहीं जला देगा, सो वह बहुत सी शिक्षा दे दे कर लोगों को सुसमचार सुनाता रहा, परंतु उसने चौथाई देश के राजा हिरोदेश को, उसके भाई फिलिप्पुस की पतनी, हिरोदियास की विशे और सब कुकर्म की विशे में जो उसने किये थे उलहना दिया, इसलिए हिरोदेश ने उन सब से बढ़कर यह को कर्म भी किया, कि यहन्ना को बंदी ग्रह में डाल दिया, जब सब लोगों ने बप्तिस्मा लिया, और ईशु भी बप्तिस्मा लेकर प्रात्ना कर रहा था, तो आकाश खुल और पवित्रात्मा शारिरिक रूप में कबूतर की नाई उस पर उत्रा, और यह आकाश वानी हुई, कि तू मेरा प्रिय पुत्र है, मैं तुझ से प्रसन्न हूँ. जब ईशु आप उपदेश करने लगा, तो लगभग तीस वर्ष की आयू का था, और जैसा समझा जाता था, यूसुफ का पुत्र था, और वह एली का, और वह मतात का, और वह लेवी का, और वे मल्की का, और वे यन्ना का, और वे युसुफ का, और वे मत्या का, और वे आमोस का, और वे नहूम का, और वे असल्या का, और वे नोगह का, और वे मात का, और वे मतित्या का, और वे शिमी का, और वे योसेख का, और वे योदाह का, और वे युहन्ना का, और वह रेसा का, और वह जरुबाबिल का, और वह शालतियल का, और वह नेरी का, और वह मल्की का, और वह अद्धी का, और वह कोसाम का, और वह इल्मोदाम का, और वह एर का, और वह येश्यु का, और वह इलाजार का, और वह योरीम का, और वह मत्तात का, और वह लेवी का, और वे यहुदाह का, और वे युसुफ का, और वे योनान का, और वे इल्याकीन का, और वे मलियाह का, और वे मिननाह का, और वे मत्तात का, और वे नातान का, और वे दाउत का, और वे यिश्य का, और वे अबेत का, और वे बोज का, और वे सलमोन का, और वे नहशोन का. और वह अम्मीनादाप का, और वह अरनी का, और वह हिश्रोन का, और वह फिरिस का, और वह यहुदाह का, और वह याकूब का, और वह इसहाक का, और वह इबराहीम का, और वह तिरह का, और वह नाहोर का, और वह सरूग का, और वह रऊ का, और वह फिलिक का, और वह एबीर का, और वह शिलह का, और वह केनान का, और वह अरफग्यत का, और वह शेम का, और वह नूह का, और वह लिमिक का, और वह मतुशिलह का, और वह हनोक का, और वह यिरिद का, और वह महलेल का, और वह केनान का, और वह इनोश का, और वह शेत का, और वह आदम का, और वह परमेश्वर का था. लुका रचित सु समचार चौथा अध्याएद। इशु ने उसे उत्तर दिया कि लिखा है, मनुश केवल रोटी से जीवित न रहेगा, तब शेतान उसे ले गया, और उसको पल भर में जगत के सारे राज्य दिखाए, और उससे कहा, मैं यह सब अधिकार और इनका विभव तुझे दूँगा, क्योंकि वह मुझे सौपा गय है, और जिसे चाहता हूँ, उसी को दे देता हूँ, इसलिए यदि तु मुझे प्रणाम करे, तो यह सब तेरा हो जाएगा, इशु ने उसे उत्तर दिया, लिखा है, कि तु प्रभु अपने परमेश्वर को प्रणाम कर, और केवल उसी की उपास न कर, तब उसने उसे यर विशह में, अपने स्वर्ग दूतों को आग्या देगा, कि वे तेरी रक्षा करें, और वे तुझे हाथों हाथ उठा लेंगे, ऐसा ना हो, कि तेरे पाओं में पत्थर से ठेस लगे, इशु ने उसको उतर दिया, यह भी कहा गया है, कि तु प्रभु अपने परमेश्वर की परिक्षा न करना, तब शेतान सब परिक्षा कर चुका, तब कुछ समय के लिए उसके पास से चला गया, फिर इशु आत्मा की सामर्थ से भरा हुआ गलील को लोटा, और उसकी चर्चा आस पास के सारे देश में फैल गई, और वे उनकी आराध नालायों में उपदेश क करता रहा, और सब उसकी बढ़ाई करते थे, और वे नासरत में आया, जहां पाला पोसा गया था, और अपनी रीती के अनुसार सब्द के दिन आराध नालायों में जाकर पढ़ने के लिए खड़ा हुआ, ये शाया भिश्ड़ता की पुस्तक उसे दी गई, और उसने पुस इसलिए भिजा है कि बंधों को छुटकारे का, और अंधों को दरश्टी पाने का सुसमचार परचार करूं, और कुछले हुओं को छुडाऊं, और प्रभु के प्रसन रहने के वर्ष का परचार करूं, तब उसने पुस्तक बंद करके सेवक के हाथ में दे दी, और बैठ गया, और अराध नालाए के सब लोगों की आँख उस पर लगी थी, तब वे उनसे कहने लगा, कि आज ही यह लेख तुमारे सामने पूरा हुआ है, और सब ने उससे सराहा, और जो अनुग्रे की बातें उसके मुह से निकलती थी, उनसे अचंभा किया, और कहने लगे, क्य यह यूसुफ का पुत्र नहीं, उसने उससे कहा, तुम मुझ पर यह कहावत अवश्य कहोगे, कि हे वैद्य, अपने आपको अच्छा कर, जो कुछ हमने सुना है कि कफर नहू में किया गया है, उससे यहां अपने देश में भी कर, और उसने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कोई भवश्य वक्ता अपने देश में मान सनमान नहीं पाता। उन में से कोई शुध नहीं किया गया। ये बातें सुनते ही, जितने आराध नालाय में थे, सब क्रोथ से भर गए, और उठकर उसे नगर से बाहर निकाला, और जिस पहाल पर उनका नगर बसा हुआ था, उसकी चोटी पर ले चले, कि उसे वहां से नीचे गिरा दें, पर वह उनके बीच में से निकल कर चला गया। फिर वह गलील के कफर नहूम नगर में गया, और सब्च के दिन लोगों को उपदेश दे रहा था। वह उसके उपदेश से चकित हो गए, क्योंकि उसका वचन अधिकार सहित था। आराद नालाय में एक मनुष था, जिसमें अशुध आत्मा थी। वह उचे शब्द से चला उठा, हे ईशु नासरी, हमें तुझ से क्या काम, क्या तू हमें नाश करने आया है, मैं तुझे ज पटक कर, बिना हानी पहुँचाए, उस में से निकल गई। इस पर सब को अचंबा हुआ, और वे आपस में बाते करके कहने लगे, यह कैसा वचन है, कि वह अधिकार और सामर्थ के साथ अशुध आत्माओं को आग्या देता है, और वे निकल जाती हैं। सो चारों और हर ज उस से बिन्ती की, उसने उसके निकट खड़े होकर जवर को डाटा, और वे उस पर से उतर गया, और वे तुरंत उठकर उनकी सेवा टहल करने लगी। सूरज जूपते समय, जिन जिन के यहां लोग नाना प्रकार की बिमारियों में पढ़े हुए थे, वे सब उन्हें उसक पुत्र है, बहुतों में से निकल गई, पर वे उन्हें डाटता और बोलने नहीं देता था, क्योंकि वे जानते थे कि यह मसी है। जब दिन हुआ तो वे निकल कर एक जंगली जगह में गया, और भीड की भीड उसे ढूरती हुई उसके पास आई, और उसे रोकने लगी कि हमारे पास से न जा। परत्तु उसने उनसे कहा, मुझे और और नगरों में भी परमेशर के राज्य का सुसमाचार सुनाना आवश्य है, क्योंकि मैं इसी लिए भेजा गया हूँ, और वह गलिल के आराधना लयों में प्रचार करता रहा। लूका रचित सुसमाचार पांचवा अध्याए शमाचार की थी चड़कर उसने उससे बिंती की किनारे से थोड़ा हटा ले चले। तब वे बैठ कर लोगों को नाओ पर से उपदेश देने लगा। जब वे बातने कर चुका तो शमाचार से कहा, गहरे में ले चल। और मचलिया पकड़ने के लिए अपने जाल डालो। तो बहुत मचलिया घेर लाए और उनके जाल फटने लगे। इस पर उन्होंने अपने साथियों को जो दूसरी नाओ पर थे संकेत किया कि आकर हमारी सहायता करो। और उन्होंने आकर दोनों नाओ यहां तक भर ली कि वे डूबने लगी। यह देखकर शमान पतरस हे प्रभू, मेरे पास से जा, क्योंकि मैं पापी मनुश्य हूँ, क्योंकि इतनी मचलियों के पकड़े जाने से उसे और उसके साथियों को बहुत अचमबा हुआ। और वैसे ही जब्दी के पुत्र याकुब और युहन्ना को भी जो शमान के सहभागी थे अचमबा हुआ। तब ईश्यु ने शमान से कहा मत डर, अब से तु मनुश्यों को जीवता पकड़ा करेगा, और वे नाओं को किनारे पर ले आए, और सब कुछ छोड़कर उसके प चाहे तु मुझे शुद्ध कर सकता है। उसने हात बढ़ा कर उसे चुआ और कहा, मैं चाहता हूँ, तु शुद्ध हो जा, और उसका कोड़ तुरंत जाता रहा। तब उसने उसे चिताया कि किसी से ना कहे, परंतु जाके अपने आपको याजक को दिखा, और अपने शु होने के विश्य में, जो कुछ मुसा ने चढ़ावा ठहराया है, उसे चढ़ा कि उन पर गवाही हो, परंतु उसकी चर्चा और भी फैलती गई, और भीड की भीड उसकी सुनने के लिए, और अपनी बिमारियों से चंगे होने के लिए इखटी हुई, परंतु वे जंगलों के हरे गाउं से और यरिश्लेम से आये थे, और चंगा करने के लिए प्रभू की सामर्थ उसके साथ थी, और देखो, कई लोग एक मनुष्य को, जो जो जोले का मारा हुआ था, खाट पर लाए, और वे उसे भीतर ले जाने, और इश्यू के सामने रखने का उपाय ढूंड रहे थे, और जब भीड के कारण उसे भीतर न ले जा सके, तो उन्होंने कोठे पर चढ़कर और खपरेल हटाकर उसे खाट समेत बीच में इश्यू के सामने उतार दिया, उसने उनका विश्वास देकर उससे कहा, हे मनुष्य, तेरे पाप ख्षमा हुए, तब शास्त्री और फरीसी विबात करने लगे, कि है कौन है जो परमेश्वर की निंदा करता है, परमेश्वर को छोड़ कौन पापों की छमा कर सकता है, इश्यू ने उनके मन की बाते जानकर उनसे कहा, कि तुम अपने मनों में क्या विबात कर रहे हो, सहज क्या है, क्या यह कहना कि तेरे पाप शमा हुए, या यह कहना कि उठ और चल फिर, परंतु इसलिए कि तुम जानो कि मनुष्य के पुत्र को प्रत्वी पर पाप शमा करने का भी अधिकार है, उसने उस जोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझ से कहता हूँ, उठ और अपनी खाट उठा कर अपने घर चला जा, वह तुरंत उनके सामने उठा, और जिस पर वह पड़ा था, उसे उठा कर परमेश्वर की बढ़ाई करता हुआ, अपने घर चला गया, तब सब चकित हुए और परमेश्वर की बढ़ाई करने लगे, और बहुत डर कर कहने लगे, कि आज हमने अनोखी बातें देखी हैं, और इसके बाद वह बाहर गया, और लेवी नाम एक चुंगी लेने वाले को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा, और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले, तब वह सब कुछ छोड़ कर उठा, और उसके पीछे हो लिया, और लेवी ने अपने घर में उसके लिए बड़ी जेवन उसके चेलों से यह कहकर कुड़कुडाने लगे कि तुम चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ क्यों खाते पीते हो। परंतु तेरे चेले तो खाते पीते हैं। ईशु ने उनसे कहा, क्या तुम बरातियों से जब तक दूलहा उनके साथ रहे उपवास करवा सकते हो। तो नया फट जाएगा, और वह पैवंद पुराने में मेल भी नहीं खाएगा, और कोई नया दाखरस पुरानी मश्कों में नहीं भरता, नहीं तो नया दाखरस मश्कों को फाड़ कर बह जाएगा, और मश्के भी नाश हो जाएगी, परंतु नया दाखरस नई मश्कों में भरना चाहिए। कोई मनुष्य पुराना दाखर स्पीकर नया नहीं चाहता क्योंकि वह कहता है कि पुराना ही अच्छा है। क्यों करते हो जो सब्द के दिन करना उचित नहीं। ईशु ने उनको उत्तर दिया। क्या तुमने ये नहीं पढ़ा कि दाउद ने जब वह और उसके साथी भूके थे तो क्या किया। वह क्यों कर परमेश्वर के घर में गया और भेट की रोटियां लेकर खाई। जिने खान याजिकों को छोड़ और किसी को उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी। और उसने उनसे कहा मनुष्य का पुत्र सब्द के दिन का भी प्रभू है। और ऐसा हुआ कि किसी और सब्द के दिन को वह आरात नालाय में जाकर उबदेश करने लगा। और वहां एक मनुष था जिसका दाहिना हाथ सूखा था। शास्त्री और फरीसी उस पर दोश लगाने का अवसर पाने के लिए उसकी ताक में थे कि देखें कि वह सब्द के दिन चंगा करता है कि नहीं। परंतु वह उनके विचार जानता था। इसलिए उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कह उठ बीच में खड़ा हो। वह उठ खड़ा हुआ। इशु ने उनसे कहा मैं तुमसे यह पूशता हूँ कि सब्द के दिन क्या उचित है भला करना या बुरा करना, प्राण को बचाना या नाश करना। और उसने चारों और उन सभों को देखकर उस मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा। उसने ऐसा ही किया और उसका हाथ फिर चंगा हो गया। परंतु वे आपे से बाहर होकर आपस में विवात करने लगे कि हम इशु के साथ क्या करें। और उन दिनों में वे पहार पर प्रार्थना करने को निकला और परमेश्वर से प्रार्थना करने में सारी जब दिन हुआ तो उसने अपने चेलों को बुलाकर उन में से बारह चुंडिये और उनको प्रेरित कहा। और याकूब का बेटा यहूदा और यहूदा इस करियोती जो उसका पकड़वाने वाला बना। जब उससे चुना चाहते थे क्योंकि उसमें से सामर्थ निकलकर सब को चंगा करती थी। तब उसने अपने चेलों की ओर देखकर कहा, धन्य हो तुम जो दीन हो क्योंकि परमेश्वर का राज्य तुम्हारा है। धन्य हो तुम जो अब भूके हो क्योंकि तरप्त किये जाओगे। धन्य हो तुम जो अब रोते हो क्योंकि हसोगे। धन्य हो तुम जब मनुष्च के पुत्र के कारण लोग तुमसे बैर करेंगे और तुम्हें निकाल देंगे और तुम्हारी निंदा करेंगे और तुम्हारा नाम बुरा जानकर काट देंगे। उस दिन आनंदित होकर उचलना, क्योंकि देखो, तुम्हारी ये स्वर्ग में बड़ा प्रतिफल है, उनके बाप दादे भविश्य दक्ताओं के साथ भी वैसा ही किया करते थे, परंतु हाए तुम पर जो धन्वान हो, क्योंकि तुम अपनी शांती पा चुके, हाए तुम पर जो अब तुम पर जो अब तुम्हारी ये स्वर्ग में बड़ा प्रतिफल है, उनके बाप दादे भविश्य दक्ताओं के साथ भी वैसा ही किया करते थे, परंतु मैं तुम सुनने वालों से कहता हूँ, कि अपने शत्रूँ से प्रेम रखो, जो तुम से बैर करें, उ उनको आशीश दो, जो तुम्हारा अपमान करें, उनके लिए प्रार्थना करो, जो तेरे एक गाल पर थपड मारे, उसकी और दूसरा भी फेर दे, और जो तेरी दोहर छीन ले, उसको कुरता लेने से भी न रोक, जो कोई तुझ से मांगे, उससे दे, और जो तेरी खीन ले, उससे न मांग, और जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो, यदि तुम अपने प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखो, तो तुम्हारी क्या बढ़ाई? क्योंकि पापी भी अपने प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखते हैं, और यदि तुम अपने भलाई करने वालों ही के साथ भलाई करते हो, तो तुम्हारी क्या बढ़ाई? क्योंकि पापी भी ऐसा ही करते हैं, और यदि तुम उन्हें उधार दो, जिन से फिर पाने की आशा रखते हो, तो तुम्हारी क्या बढ़ाई? क्योंक तुम्हारा पिता दयावन्त है, वैसे ही तुम भी दयावन्त बनो। नाप दबा दबा कर और हिला हिला कर और उभरता हुआ तुम्हारी गोद में डालेंगे, क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो, उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। आख के तिनके को क्यों देखता है? और अपनी ही आख का लठा तुझे नहीं सूझता? और जब तु अपनी ही आख का लठा नहीं देखता, तो अपने भाई से क्यों कर कह सकता है कि हे भाई थैर जा, तेरी आख से तिनके को निकाल दूँ. हे कप्टी, पहले अपनी आँख से लठा निकाल, तब जो तिनका तेरे भाई की आँख में है, भली भाती देखकर निकाल सकेगा। कोई अच्छा पेड नहीं, जो निकम्मा फल लाए, और ना तो कोई निकम्मा पेड है, जो अच्छा फल लाए। हर एक पेड अपने फल से पहचाना जाता है, क्योंकि लोग जाडियों से अंजीर नहीं तोडते, और ना जड़बेरी से अंगूर, भला मनुष्य अपने मन के भले भंडार से भली बातें निकालता है, और बुरा मनुष्य अपने मन के बुरे भंडार से बुरी बातें निकालता है, क्योंकि जो मन म जब तुम मेरा कहना नहीं मानते तो क्यों मुझे हे प्रभु हे प्रभु कहते हो। क्योंकि वह पक्का बना था। परंतु जो सुनकर नहीं मानता वह उस मनुष के समान हैं जिसने मिट्टी पर बिना नेव का घर बनाया। जब उस पर धारा लगी तो वह तुरंट गिर पड़ा और वह गिर कर सत्यनाश हो गया। तो कफर नहुम में आया। और किसी सुबेदार का एक दास जो उसका प्रिय था बिमारी से मरने पर था। उसने ईशु की चर्चा सुनकर यहूदियों के कई पुर्नियों को उससे यह बिंती करने को उसके पास भेजा। कि आकर मेरे दास को चंगा कर। वे ईशु के पास आकर उससे बड़ी बिंती करके कहने लगे कि वे इस योग्य है कि तू उसके लिए यह करे। क्योंकि वे हमारी जाती से प्रेम रखता है और उसी ने हमारे आरादनालय को बनाया है। इशु उनके साथ साथ चला पर जब वे घर से दूर ना था तो सुबेदार ने उसके पास कई मित्रों के द्वारा कहला भेजा कि हे प्रभू दुख न उठा क्योंकि मैं इस योग्य नहीं कि तू मेरी च्छत के तले आए। इसी कारण मैंने अपने आपको इस योग्य भी न समझा कि तेरे पास आउं पर वचन ही कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा। मैं भी पराधिन मनुश्य हूं और सिपाही मेरे हाथ में हैं और जब एक को कहता हूं जा तो वह जाता है और दूसरे से कहता हूं कि आ तो आता है और अपने किसी दास को कि यह कर तो वह उसे करता है। यह सुनकर ईश्य ने अचंभा किया और उसने मुह फेर कर उस भीड से जो उसके पीछे आ रही थी कहा मैं तुमसे कहता हूं कि मैंने इसरायल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया और भेजे हुए लोगों ने धर लोटकर उस दास को चंगा पाया। थोड़े दिन के बाद वै नाईन नाम के एक नगर को गया और उसके चेले और बड़ी भीड उसके साथ जा रही थी। जब वै नगर के फाटक के पास पहुँचा तो देखो लोग एक मुर्दे को बाहर लिये जा रहे थे जो अपनी मा का एकलोता पुत्र था और वै विधवा थी और नगर के बहुत से लोग उसके साथ थे। उसे देख कर प्रभु को तरस आया और उससे कहा मत रो। तब उसने पास आकर अर्थी को चुआ और उठाने वाले ठैर गए। तब उसने कहा हे जवान मैं तुझसे कहता हूँ उ तब वै मुर्दा उठ बैठा और बोलने लगा और उसने उसे उसकी मा को सौप दिया। इससे सब पर भैचा गया और वे परमेश्वर की बढ़ाई करके कहने लगे कि हमारे बीच में एक बड़ा भविश्वदक्ता उठा है और परमेश्वर ने अपने लोगों पर कृपा द्रश्टी की है और उसके विश्वर में यह बात सारे यहूदिया और आसपास के सारे देश में फैल गई। और यहन्ना को उसके चेलों ने इन सब बातों का समचार दिया। तब यहन्ना ने अपने चेलों में से दो को बुला कर प्रभु के पास यह पूछने के लिए भे जा है कि क्या आने वाला तु ही है या हम दूसरे की बात जो हैं। उसी घड़ी उसने भहुतों को बिमारियों और पीडाओं और दुश्टात्माओं से छुडाया और भहुत से अंधों को आँखें दी और उसने उन से कहा जो कुछ तुमने देखा और सुना है जाकर यहन् कि अंधे देखते हैं, लंगले चलते फिरते हैं, कोढ़ी शुध किये जाते हैं, बहरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाये जाते हैं, और कंगालों को सुसमचार सुनाया जाता है, और धन्य है वह जो मेरे कारण ठोकर नखाए। जब यहन्ना के भेजे हुए लोग चल दिये, तो ईशु यहन्ना के विश्य में लोगों से कहने लगा, तुम जंगल में क्या देखने गए थे? क्या हवा से हिलते हुए सरकंडे को? तो फिर तुम क्या देखने गए थे? क्या कोमल वस्तर पहने हुए मनुष्य को? देखो, जो भड़कीला वस्तर पहनते और सुख विला वे राजभावनों में रहते हैं, तो फिर क्या देखने गए थे? क्या किसी भविश्व द्वक्ता को? हाँ, मैं तुम से कहता हूँ, बरन भविश्व द्वक्ता से भी बड़े को. ये वही है, जिसके विश्य में लिखा है, कि देख, मैं अपने दूद को तेरे आगे आगे मार्ग सीधा करेगा. मैं तुम से कहता हूँ, कि जो उस त्रियों से जन्मे हैं, उनमें से योहन्ना से बड़ा कोई नहीं, पर जो परमेश्वर के राज में छोटे से छोटा है, वह उससे भी बड़ा है. और सब साधारन लोगों ने सुनकर, और चुंगी लेने वालों ने भी योहन्ना का बप्तिस्मा लेकर परमेश्वर को सच्चा मान लिया. पर फरीसियों और युरस्थापकों ने उससे बप्तिस्मा न लेकर परमेश्वर की मंसा को अपने विशे में टाल दिया. सो मैं इस युक के लोगों की उपमा किस से दूँ, कि वे किस के समान है? वे उन बालकों के समान है जो बाजार में बैठे हुए एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं, हमने तुम्हारे लिए बासली बजाई और तुम न नाचे, हमने विलाप किया और तुम न रोए. क्योंकि युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला ना रोटी खाता आया, ना दाकरस पीता आया, और तुम कहते हो उसमें दुष्टात्मा है, मनुष का पुत्र खाता पीता आया है, और तुम कहते हो देखो पेटू और पियक्ड मनुष्य, चुंगी लेने वालों का और पापियों का मित्र, पर ग्यान अपनी सब संतानों से सच्चा ठहराया गया है. फिर किसी फरीसी ने उससे बिंती की, कि मेरे साथ भोजन कर, सुवह उस फरीसी के घर में जाकर भोजन करने बैठा, और देखो उस नगर की एक पापिनी स्त्री यह जान कर, कि वह फरीसी के घर में भोजन करने बैठा है, संगमरमर के पात्र में इत्र लाई, और उसके बार बार चुम कर उन पर इत्र मला। यह देख कर वह फरीसी, जिसने उसे बुलाया था, अपने मन में सोचने लगा। यदि यह भविश्य दुक्ता होता, तो जान जाता कि यह जो उसे चु रही है, वह कौन और कैसी स्त्री है, क्योंकि वह तो पापनी है। यह सुन ईशु ने उसके उत्तर में कहा, कि हे शमौन मुझे तुछ से कुछ कहना है, वह बोला, हे गुरू कहे। किसी महाजन के दो देंदार थे, एक पांच सो और दूसरा पचास दिनार धारता था, जबकि उनके पास पटाने को कुछ ना रहा, तो उसने दोनों को ख्षमा कर दिया, सो उनमें से कौन उससे अधिक प्रेम रखेगा? शमौन ने उत्तर दिया, मेरी समझ में वह जिसका उसने अधिक छोड़ दिया, उसने उससे कहा, तुने ठीक विचार किया है, और उस तरी की और फिर कर उसने शमौन से कहा, क्या तु इस तरी को देखता है? मैं त दूनी你 Archive breaker, पर इस china मेरे पांवा धोने के लिए पानी न दिया, पर इस ने मेरे पांवा आंसविए और अपने बालों से पूछा, तूने मुझे चुमा न दिया, पर जब से मैं आया हूँ, तब से इसने मेरे पांवा का चुमना न छोड़ा. तूने मेरे सिर पर तेल नहीं मला, पर इसने मेरे पाउं पर इत्र मला है, इसलिए मैं तुझ से कहता हूँ, कि इसके पाप जो बहुत थे, ख्षमा हुए, क्योंकि इसने बहुत प्रेम किया, पर जिसका थोड़ा ख्षमा हुआ है, वह थोड़ा प्रेम करता है, और उसने स्त पापों को भी ख्षमा करता है, पर उसने स्त्री से कहा, तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया है, कुशल से चली जा। और कितनी स्त्रियां भी, जो दुष्टात्माओं से और बिमारियों से छुडाई गई थी, और वे ये हैं, मरियम जो मगदिलीनी कहलाती थी, जिसमें से साथ दुष्टात्माएं निकली थी, और हिरोदेश के भेंडारी खोजा की पत्नी योवन्ना, और सूजन्ना, और उसने द्रश्टान्त में कहा, कि एक बोने वाला बीज बोने निकला, बोते हुए कुछ मार्ग के किनारे गिरा और रौंदा गया, और अकाश के पक्षियों ने उसे चुग लिया, और कुछ चटान पर गिरा, और उपजा, परंतु तरी न मिलने से सूख गया, कुछ जाडियों के बीच में गिरा, और जाडियों ने साथ साथ बढ़कर उससे दबा लिया, और कुछ अच्छी भूमी पर गिरा, और उग कर सौगुना फल लाया, यह कहकर उसने उचे शब्द से कहा, जिसके सुनने के कान हो, वह सुन ले, उसके चेलों ने उससे पूछ कि यह द्रश्टांत क्या है? उसने कहा, तुमको परमेश्वर के राज के भेदों की समझ दी गई है, पर औरों को द्रश्टांतों में सुनाया जाता है, इसलिए कि वे देखते हुए भी न देखें, और सुनते हुए भी न समझें. द्रश्टांत यह है. बीज तो परमेश्वर का वचन है, मार्ग के किनारे के वे हैं, जिन्होंने सुना, तब शैतान आकर उनके मन में से वचन उठा ले जाता है, कि कहीं ऐसा ना हो, कि वे विश्वास करके उधार पाए. चटान पर के वे हैं, कि जब सुनते हैं, तो आनन से वचन को ग्रहन तो करते हैं, परन्तो जड़ न पकरने से, वे थोड़ी देर तक विश्वास रखते हैं, और परिक्षा के समय बहक जाते हैं. जो जाडियों में गिरा सुवे हैं, जो सुनते हैं, पर होते होते चिंता और धन और जीवन के सुख विलास में फस जाते हैं, और उनका फल नहीं पकता, पर अच्छी भूमी में के वे हैं, जो वचन सुनकर भले और उत्तम मन में समाले रहते हैं, और धीरत से फल लाते हैं कोई दिया बार के बरतन से नहीं छिपाता औरना खाट के नीचे रखता है परंतु दीवट पर रखता है कि भीतर आने वाले प्रकाश पाएं। अपना समझता है उसकी माता और उसके भाई उसके पास आये पर भीड के कारण उससे भेत न कर सके और उससे कहा गया कि तेरी माता और तेरे भाई बाहर खड़े हुए तुझसे मिलना चाहते हैं। उसने उसके उत्तर में उनसे कहा कि मेरी माता और मेरे भाई यही हैं जो परम इश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। फिर एक दिन वह और उसके चेले नाव पर चढ़े और उसने उनसे कहा कि आओ जील के पार चलें। और वे थम गए और चैन हो गया और उसने उनसे कहा तुम्हारा विश्वास कहा था। पर वे डर गए और अचमभित होकर आपस में कहने लगे यह कौन है जो आंधी और पानी को भी आग्या देता है और वे उसकी मानते हैं। फिर वे गिरा सेनियों के देश में पहुँचे जो उस पार गलील के सामने हैं। जब वे किनारे पर उत्रा तो उस नगर का एक मनुष्य उसे मिला जिसमें दुष्टात्माय थीं। और बहुत दिनों से न कपड़े पहनता था और ना घर में रहता था। वरन कबरों में र जिंती करता हूँ, मुझे पीला न दे। क्योंकि वे उस अशुद आत्मा को उस मनुष्य में से निकलने की आग्या दे रहा था। इसलिए कि वे उस पर बार बार प्रबल होती थी। और यदिपी लोग उसे सांकलों और बेडियों से बांधते थे, तो भी वे बंधनों को तोड डालता था और दुष्टात्मा उसे जंगल में भगाय फड़ती थी। इशु ने उससे पूछा, तेरा क्या नाम है। उसने कहा सेना, क्योंकि बहुत दुष्टात्मा उसमें पैठ गई थी। और उन्होंने उससे बिंती की कि हमें अठा गढ़े में जाने की आग्य न दे। वहां पहार पर सुवरों का एक बड़ा जुण चर रहा था, सो उन्होंने उससे बिंती की कि हमें उन्में पैठने दे, सो उसने उन्हें जाने दिया। तब दुष्टात्माएं उस मनुष्ट से निकल कर सुवरों में गई और वे जुण कडाले पर से जपट कर ज उसके देखने को निकले, और ईश्ट के पास आकर जिस मनुष्ट से दुष्टात्माएं निकली थी, उससे ईश्ट के पाओं के पास कपड़े पहने और सचेत बैठे हुए पाकर डर गए। और देखने वालों ने उनको बताया कि वह दुष्टात्मा का सताया हुआ किस प्रकार अच्छा हुआ, तब गिरा सेनियों के आसपास के सब लोगों ने ईश्ट से बिंती की कि हमारे यहां से चला जा, क्योंकि उन पर बड़ा भैचा गया था, सो वह नाओ पर चड़कर लोट गया, जिस मनुष्ट से दुष्टात्माएं निकली थी, वह उससे बि बड़े काम किये हैं, वह जाकर सारे नगर में परचार करने लगा, कि ईश्ट ने मेरे लिए कैसे बड़े-बड़े काम किये हैं, जब ईश्ट लोट रहा था, तो लोग उससे आनन के साथ मिले, क्योंकि वे सब उसकी बाट जो रहे थे, और देखो, याईर नाम एक मनुष जो आराद नालय का सरदार था आया, और ईश्ट के पाउं पर गिर के उससे बिंती करके कहने लगा, कि मेरे घर चल, क्योंकि उसके बारह वर्ष की एकलोती बेटी थी, और वे मरने पर थी, जब वे जा रहा था, तब सब लोग उस पर गिरे परते थे, और एक स्प्री ने जिसको बारह वर्ष से लोहु बहने का रोग था, और जो अपनी सारी जीविका वैद्यों के पीछे वया कर चुकी थी, और तो भी किसी के हाथ से चंगी ना हो सकी थी, पीछे से आकर उसके वस्त्र के आचल को छुआ, और तुरंत उसका लोहु बहना थम गया, इस पर ईश गिरी पड़ती है, परंतु ईशु ने कहा, किसी ने मुझे चुआ है, क्योंकि मैंने जान लिया है, कि मुझ में से सामर्थ निकली है, जब स्त्री ने देखा, कि मैं छिप नहीं सकती, तब कापती हुई आई, और उसके पाउं पर गिर कर सब लोगों के सामने बताया, कि मै उसने किस कारण से तुझे चुआ और क्योंकर तुरन चंगी हो गई, उसने उससे कहा, बेटी, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है, कुशल से चली जा, वै यह कही रहा था कि किसी ने आरादनालय के सरदार की यहां से आकर कहा, तेरी बेटी मर गई, गुरू को द और याकुब और लड़की के माता पिता को छोड़, और किसी को अपने साथ भीतर आने न दिया, और सब उसके लिए रोव पीट रहे थे, परंतु उसने कहा, रोव मत, वै मरी नहीं, परंतु सो रही है, वै यह जान कर कि मर गई है, उसकी हसी करने लगे, परंतु उसने उस कुछ खाने को दिया जाए, उसके माता पिता चकित हुए, परंतु उसने उन्हें चिताया, कि यह जो हुआ है, किसी से ना कहना. लुका रचित सुसमचार, नौवा अध्याए फिर उसने बारहों को बलाकर उन्हें सब दुष्टात्माओं और बिमारियों को दूर करने की सामर्थ और अधिकार दिया, और उन्हें परमेश्वर के राज का प्रचार करने और बिमारों को अच्छा करने के लिए भेजा, और उसने उन से कहा, मार्ग के लिए कुछ न ल जो कोई तुम्हें ग्रहन न करेगा, उस नगर से निकलते हुए अपने पाउं की धूल जार डालो, कि उन पर गवाही हो, सुवे निकलकर गाउं गाउं सु समचार सुनाते, और हर कहीं लोगों को चंगा करते हुए फिरते रहे। और देश की चोथाई का राजा, हेरोदेश, यह सब सुनकर घबरा गया, क्योंकि कितनों ने कहा कि योहन्ना मरे हुओं में से जी उठा है, और कितनों ने यह कि एलिया दिखाई दिया है, और औरों ने यह कि पुराने भविश्दक्ताओं में से कोई जी उठा है, परंतु हे पिरोदेस ने कहा, युहन्ना का तो मैंने सिर्क अटवाया, अब यह कौन है, जिसके विश्य में ऐसी बाते सुनता हूँ, और उसने उसे देखने की इच्छा की। जब दिन धनने लगा, तो बारहों ने आकर उससे कहा, भीड को विदा कर, कि चारों ओर के गाउं और बस्तियों में जाकर तिकें, और भोजन का उपाय करें, क्योंकि हम यहां सुनसान जगह में हैं। उसने उनसे कहा, तुम ही उन्हें खाने को दो। उन्होंने कहा, हमारे प पास पांच रोटियां और दो मचली को छोड़, और कुछ नहीं। परन्तु हां, यदि हम जाकर इन सब लोगों के लिए भोजन मोल लें, तो हो सकता है। वे लोग तो पांच हजार पुरशों के लगबक थे। तब उसने अपने चेलों से कहा, उन्हें पचास पचास करके पांटी पांटी बैठा दो, उन्होंने ऐसा ही किया और सब को बैठा दिया। तब उसने वे पांच रोटियां और दो मचली लीं और स्वर्ग की ओर देखकर धन्वाद किया, और तोड़ तोड़ कर चेलों को देता गया, कि लोगों को परोसें। सो सब खाकर तुप्थ और बच्चे हुए टोकडों से बारह टोकरी भर कर उठाईं। जब वे एकांत में प्रार्थना कर रहा था और चेले उसके साथ थे, तो उसने उनसे पूछा कि लोग मुझे क्या कहते हैं। उन्होंने उत्तर दिया युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला, और कोई-कोई एल तब उसने उन्हें चिता कर कहा कि यह किसी से न कहना। और उसने कहा, मनुश के पुत्र के लिए अवश्य है कि वे बहुत दुख उठाएं, और पुरनिये और महयाजक और शास्त्री उसे तुच्छ समझ कर मार डालें, और वे तीसरे दिन जी उठें। उसने सब से कहा, य यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आपे से इंकार करे और प्रति दिन अपना क्रूस उठाए हुए मेरे पीछे हो ले। क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहेगा, वह उसे खोएगा, परंत जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा, वही उसे बच यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्ट करे और अपना प्राण खोदे या उसकी हानी उठाए तो उसे क्या लाब होगा। इन बातों के कोई आठ दिन बाद वह पत्रस और युहन्ना और याकुब को साथ लेकर प्रार्थना करने के लिए पहाड पर गया। और उसके मरने की चर्चा कर रहे थे जो यरुशले में होने वाला था। पत्रस और उसके साथ ही नीन से भरे थे और जब अच्छी तरह सचेत हुए तो उसकी महिमा और उन दो पुर्शों को जो उसके साथ खड़े थे देखा। जब वे उसके पास से जाने लगे तो पत्रस ने ईशु से कहा हे स्वामी हमारा यहां रहना भला है सो हम तीन मंडप बनाएं एक तेरे लिए एक मुसा के लिए और एक एलिया के लिए। वे जानता ना था कि क्या कह रहा है। वे यह कही रहा था कि एक बादल ने आकर उने चा लिया और जब वे उस बादल से घिरने लगे तो डर गए। और उस बादल में से यह शब्द निकला कि यह मेरा पुत्र और मेरा चुना हुआ है। इसकी सुनो। यह शब्द होते ही यीशु अकेला पाया गया और वे चुप रहे और जो कुछ देखा था उसकी कोई बात उन दिनों में किसी से न कही। और दूसरे दिन जब वे पहाड से उतरे तो एक बड़ी भीड उससे आ मिली। और देखो भीड में से एक मनुष्य ने चिल्ला कर कहा। हे गुरू मैं तुझ से बिंती करता हूँ कि मेरे पुत्र पर क्रपा द्रश्टी कर क्योंकि वे मेरा एकलोता है और देख एक दुष्टात्मा उससे पकड़ता है और वे एका एक चिल्ला उटता है और वे उससे ऐसा मरोडता है कि वे मुँ में फेन भरलाता है और उसे कु इश्यों से बिंती की कि उसे निकालें, परंतु वे न निकाल सके। ईश्यों ने उत्तर दिया, हे अविश्वासी और हठीले लोगो, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा और तुम्हारी सहूंगा। अपने पुत्र को यहां लेया। वे आही रहा था कि दुष्टात्मा ने उसे पटक कर मरोडा, परंतु ईश्यों ने अशुद आत्मा को डांटा और लड़के को अच्छा करके उसके पिता को सौप दिया, तब सब लोग परमिश्वर के महा सामर्थ से चकित हुए। परंतु जब सब लोग उन सब कामों से जो वे करता था अचंभा कर रहे थे, तो उसने अपनी चेलों से कहा, ये बातें तुमारे कानों में पड़ी रहें, क्योंकि मनुश का पुत्र मनुश्यों के हाथ में पकड़वाया जाने को है, परंतु वे इस बात को न समझते थे, और ये उन से छिपी रही, कि वे उससे जानने न पाएं, और वे इस बात के विशह में उससे पूछने से डरते थे, फिर उन में ये विवाद होने लगा, कि हम में से बड़ा कौन है, पर येश्यों ने उनके मन का विचार जान लिया, और एक बालक को लेकर अपने पास करता है, क्योंकि जो तुम्में सबसे छोटे से छोटा है, वही बड़ा है, तब युहन्ना ने कहा, हे स्वामी, हमने एक मनुष्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा, और हमने उसे मना किया, क्योंकि वे हमारे साथ होकर तेरे पीछे नहीं हो लेता, इशुने उससे कहा, उसे मना मत करो, क्योंकि जो तुम्हारे विरोध में नहीं, वह तुमारी ओर है, जब उसके उपर उठाये जाने के दिन पूरे होने पर थे, तो उसने यरुशलेम को जाने का विचार द्रण किया, और उसने अपने आगे दूत भेजे, वे सामरिया के एक गाउं में गए, कि उसके लिए जगह तयार करें, परंतु उन लोगों ने उसे उतरने न दिया, क्योंकि वे यरुशलेम को जा रहा था, यह देखकर उसके चेले याकूब और योहनना ने कहा, हे प्रभू, क्या तू चाहता है कि हम आग्या दें, कि आकाश से आग गिर कर उन्हें भस्म कर दे, परंतु उसने फिर कर उन्हें डाटा, और कहा, तुम नहीं जानते कि तुम कैसी आत्मा के हो, क्योंकि मनुश का पुत्र लोगों के प्राणों को नाश करने नहीं, बरन बचाने के लिए आया है, और वे किसी और गाउं में चले गए, जब वे मार् कुमियों के भट और आकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं, पर मनुश के पुत्र को सिर धरने की भी जगए नहीं, उसने दूसरे से कहा, मेरे पीछे हो ले, उसने कहा, हे प्रभु, मुझे पहले जाने दे, कि अपने पिता को गार दूँ, उसने उस से कहा, मरे हूँ को पर तू जाकर परमेश्वर के राजी की कथा सुना। एक और ने भी कहा, हे प्रभू, मैं तेरे पीछे हो लूँगा, पर पहले मुझे जाने दे कि अपने घर के लोगों से विदा हो आऊं। ईश्व ने उससे कहा, जो लुका रचित सु समचार, दस्वा अध्याय, और इन पात्मों के बाद प्रभू ने सत्तर और मनुश्य नियक्त किये, और जिस जिस नगर और जगह को वे आप जाने पर था, वहां उन्हें दोदो करके अपने आगे भीजा, और उसने उनसे कहा, पक्के खेत बहुत हैं, परंतु मजदूर थोड़े हैं, इसलिए खेत के स्वा न जोली, न जूते लो, और न मार्ग में किसी को नमस्कार करो, जिस किसी घर में जाओ, पहले कहो, कि इस घर पर कल्यान हो, यदि वहां कोई कल्यान के योग्य होगा, तो तुमारा कल्यान उस पर ठेरेगा, नहीं तो तुमारे पास लोट आएगा, उसी घर में रहो, और ज तो जो कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए वही खाओ, वहां के बिमारों को चंगा करो और उनसे कहो कि परमेश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ पहुँचा है। कि उस दिन उस नगर की दशा से सदोन की दशा सहने योग्य होगी। तु तो अधलोग तक नीचे जाएगा। जो तुम्हारी सुनता है वह मेरी सुनता है। और जो तुम्हे तुछ जानता है वह मुझे तुछ जानता है। वह मेरे भेजने वाले को तुछ जानता है। वे सत्तर आनन से फिर आकर कहने लगे, हे प्रभु, तेरे नाम से दुष्टात्मा भी हमारे वश में है। उसने उनसे कहा, मैं शैतान को बिजली की नाई स्वर्ग से गिरा हुआ देख रहा था। देखो, मैंने तुम्हें सापों और बिच्छों को रौंदने का और शत्रु की सारी सामर्थ पर अधिकार दिया है, और किसी वस्तु से तुम्हें कुछ हानी ना होगी। तो भी इससे आनन्दित मत हो कि आत्मा तुम्हारे वश में हैं, परन्तु इससे आनन्दित हो कि तुम्हारे नाम स्वर्ग पर लिखे हैं। उसी घरीवे पवित्र आत्मा में होकर आनन्द से भर गया और कहा, हे पिता, स्वर्ग और प्रत्वी के प्रभु, मैं तेरा धन् कि तुने इन बातों को ग्यानियों और समझदारों से छिपा रखा, और बालकों पर प्रगट किया, हाँ हे पिता, क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा, मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौप दिया है, और कोई नहीं जानता कि पुत्र कौन है, केवल पिता, और पिता कौन ह यह भी कोही नहीं जानता केवल पुत्र के, और वह जिस पर पुत्र उसे प्रगट करना चाहे, और चेलों की ओर फिरकर निराले में कहा, धन्य है वे आखें, जो ये बातें, जो तुम देखते हो, देखती हैं, क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ, कि बहुत से भविश डगता और राजाओं ने चाहा, कि जो बातें तुम देखते हो, देखें, पर न देखी, और जो बातें तुम सुनते हो, सुने, पर न सुनी, और देखो एक विवस्थापक उठा, और यह कहकर उसकी परिक्षा करने लगा, कि हे गुरु, अनंत जीवन का वारिस होने के लिए मैं क क्या करूँ, उसने उससे कहा, कि विवस्था में क्या लिखा है, तु कैसे पढ़ता है, उसने उत्तर दिया, कि तु प्रभु अपने परमेश्वर से अपने सारे मन, और अपने सारे प्राण, और अपनी सारी शक्ती, और अपनी सारी बुध्धी के साथ प्रेम रख, और अ अपनी तई धर्मी ठराने की इच्छा से इशु से पूछा, तो मेरा पड़ोसी कौन है? इशु ने उत्तर दिया कि एक मनुष्य यरुशलम से यरीहों को जा रहा था, कि डाकूओं ने घेर कर उसके कपड़े उतार लिये और मार पीट कर उसे अधमुआ छोड़कर चले गए और ऐसा हुआ कि उसी मार्ग से एक याजक जा रहा था, परंतु उसे देखके कत्रा कर चला गया, इसी रीती से एक लेवी उस जगह पर आया, वै भी उसे देखके कत्रा कर चला गया, परंतु एक सामरी यात्री वहां आ निकला, और उसे देखकर तरस खाया, और उसके पास आकर और उसके घाउं पर तेल और दाखरस डाल कर पट्टियां बांधी और अपनी सवारी पर चढ़ा कर सराई में ले गया और उसकी सेवा टहल की। वही जिसने उस पर तरस खाया। ईशु ने उससे कहा जा तू भी ऐसा ही कर। फिर जब वे जा रहे थे तो वे एक गाउं में गया और मार्था नाम एक स्त्री ने उससे अपने घर में उतारा। और मर्यन नाम उसकी एक बहन थी वे प्रभु के पाउं के पास बैठ कर उसका वचन सुनती थी पर मार्था सेवा करते करते घबरा गई और उसके पास आकर कहने लगी। हे प्रभु क्या तुझे कुछ भी सोच नहीं कि मेरी बहिन ने मुझे सेवा करने के लिए अकेली ही छोड़ दिया है। सो उससे कहे कि मेरी सहायता करे। प्रभु ने उससे उतर द अधिया मार्था हे मार्था तु बहुत बातों के लिए चिंता करती और घबराती हैं परन्तु एक बात अवश्य है और उस उत्तम भाग को मर्यम ने चुन लिया है जो उससे छीना न जाएगा। लूकार अचित सु समचार ग्यारवा अध्याय फिर वे किसी जगय प्रार्थना कर रहा था और जब वे प्रार्थना कर चुका तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा हे प्रभु, जैसे युहन्ना ने अपने चेलों को प्रार्थना करना सिखलाया, वैसे ही हमें भी तू सिखा दे। उसने उनसे कहा, जब तुम प्रार्थना करो तो कहो, हे पिता, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राजी आए, हमारी दिन भर की रोटी हर दिन हमें दिय कर, और हमारे पापों को क्षमा कर, क्योंकि हम भी अपने हर एक अपराधी को क्षमा करते हैं, और हमें परिक्षा में नला, और उसने उनसे कहा, तुम में से कौन है, कि उसका एक मित्र हो, और वै आधी रात को उसके पास जाकर उससे कहे, कि हे मित्र, मुझे तीन रोटिया दे क्योंकि एक यात्री मित्र मेरे पास आया है और उसके आगे रखने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। कि मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, धूलो तो तुम पाओगे, खट-खटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा, क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, और जो धूरता है वह पाता है, और जो खट-खटाता है उसके लिए खोला जाएगा। तुम में से ऐसा कौन पिता होगा, कि जब उसका पुत्र रोटी मांगे, तो उसे पत्थर दे, या मचली मांगे, तुम मचली के बदले उसे साप दे, या अंडा मांगे, तो उसे बिच्छु दे. सो जब तुम बुरे होकर अपने लड़के बालों को अच्छी वस्तुमें देना जानते हो, तो स्वर्गी पिता अपने मांगने वालों को पवित्र आत्मा क्यों न देगा? फिर उसने एक गूंगी दुष्टात्मा को निकाला, जब दुष्टात्मा निकल गई, तो गूंगा बोलने लगा, और लोगों ने अचंभा किया, परंतु उन में से कितनों ने कहा, यह तो शैतान नाम दुष्टात्मा के प्रधान की सहायता से दुष्टात्मा को निकाल और उने उसकी परिक्षा करने के लिए उससे आकाश का एक चिन्ध मांगा, परंतु उसने उनके मन की बातें जानकर उनसे कहा, जिस जिस राज्य में फूट होती है, वह राज्य उजड़ जाता है, और जिस घर में फूट होती है, वह नाश हो जाता है, और यदि शैतान अप भला यदी मैं शेतान की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता हूँ, तो तुम्हारी संतान किसकी सहायता से निकालते हैं, इसलिए वे ही तुम्हारा न्याय चुकाएंगे। तो उसके वे हतियार जिन पर उसका भरोसा था छीन लेता है और उसकी संपत्ति लूट कर बांट लेता है। जो मेरे साथ नहीं, वह मेरे विरोध में हैं, और जो मेरे साथ नहीं बटोरता, वह बिथराता है। जब अशुद आत्मा मनुष में से निकल जाती है, तो सूखी जगाहों में विश्राम धूनती फिरती है, और जब नहीं पाती, तो कहती है कि मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लोट जाऊंगी, और आकर उसे जाडा बुहारा और सजा सजाया पाती है। तब वे जाकर अपने से और बुरी साथ आत्माओं को अपने साथ ले आती है, और वे उसमें पैठ कर बास करती हैं, और उस मनुष की पिछली रशा पहले से भी बुरी हो जाती है। जब वे ये बातें कही रहा था, तो भीड में से किसी स्री ने उचे शब से कहा, धन्य वे गर्भ जिसमें तू रहा, और वे स्तन जो तूने चूसे। उसने कहा हाँ, परंतु धन्य वे हैं, जो परमेश्वर का बचन सुनते और मानते हैं। जब बड़ी भीड इखटी होती जाती थी, तो वे कहने लगा, कि इस युक के लोग बुरे हैं, वे चिन्न धूरते हैं, पर यूनुस के चिन्न को छोड़, कोई और चिन्न उन्हे न के दिन इस समय के मनुश्यों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएगी, क्योंकि वे सुलिमान का ग्यान सुनने को प्रत्वी की छोड़ से आई, और देखो, यहां वे हैं, जो सुलिमान से भी बड़ा है। नीन्मे के लोग न्याय के दिन इस समय के लोगों के साथ खड़ होकर उन्हें दोशी ठहराएंगे, क्योंकि उन्होंने यूनुस का प्रचार सुनकर मन फिराया, और देखो, यहां वे हैं, जो यूनुस से भी बड़ा है। कोई मनुश्य दिया बार के तल घरे में या पैमाने के नीचे नहीं रखता, परंतु दीवत पर रखता है कि भीत आने वाले उज्याला पाएं, तेरे शरीर का दिया तेरी आँख है, इसलिए जब तेरी आँख निर्मल है, तो तेरा सारा शरीर भी उज्याला है, परंतु जब वह बुरी है, तो तेरा शरीर भी अंधेरा है, इसलिए चौकस रहना, कि जो उज्याला तुझ में है, वह अं समय होता है, जब दिया अपनी चमक से तुझे उजाला देता है, जब वे बातने कर रहा था तो किसी फरीसी ने उससे बिंती की कि मेरे हाँ भोजन कर, और वेह भीतर जाकर भोजन करने बैठा, फरीसी ने यह देखकर अचमभा किया कि उसने भोजन करने से पहले सनान नहीं कि प्रभु ने उससे कहा, हे फरीसियो, तुम कटोरे और थाली को उपर उपर तो मांजते हो, परंतु तुमारे भीतर अंधेर और दुष्टता भरी है। और सब भाती के साग पात का दस्वा अंश देते हो, परंतु न्याय को और परमेश्वर के प्रेम को टाल देते हो, चाहिए तो था कि इन्हें भी करते रहते और उन्हें भी न छोड़ते, हे फरीसियो, तुम पर हाए, तुम आराद नालायों में मुख्य मुख्य आसन और बा कि हे गुरु, इन बातनों के कहने से तु हमारी निंदा करता है, उसने कहा, हे वेवस्थाप को तुम पर भी हाए, तुम ऐसे बोज जिनको उठाना कठिन है, मनुश्यों पर लातते हो, परंतु तुम आप उन भोजों को अपनी एक उंगली से भी नहीं छूते, हाए तुम पर तुम उन भवश्वदक्ताओं की कबरें बनाते हो, जिन्हें तुम्हारे ही बाप दादों ने मार डाला था, सो तुम गवाह हो, और अपने बाप दादों के कामों में सम्मत हो, क्योंकि उन्हों ने तो उन्हें मार डाला, और तुम उनकी कबरें बनाते हो, इसलिए प प्रवेश दक्ताओं का लोहु जगत की उत्पत्ती से बहाया गया है, सबका लेखा इस युक के लोगों से लिया जाए। जब वे वहां से निकला, तो शास्त्री और फरीसी बहुत पीछे पड़ गए और छड़ने लगे कि वे बहुत सी बातों की चर्चा करें, और उसकी घात में लगे रहे कि उसके मुह की कोई बात पकड़ें। पहले अपने चेलों से कहने लगा, कि फरीसियों के कपट रूपी खमीर से चौकस रहना, कुछ धपा नहीं जो खोला न जाएगा, और ना कुछ छिपा है जो जाना न जाएगा। इसलिए जो कुछ तुमने अंधेरे में कहा है, वह उजाले में सुना जाएगा, और जो तुमने कोट्रियों में कानो कान कहा है, वह कोटों पर प्रचार किया जाएगा। परंतु मैं तुमसे, जो मेरे मित्र हो कहता हूँ, कि जो शरीर को घात करते हैं, परंतु उसके पीछे और कुछ नहीं कर सकते, उनसे मट डरो, मैं तुम्हें चिताता हूँ, कि तुम्हें किस से डरना चाहिए, घात करने के बाद जिसको नरक में डालने का अधिकार है, उस क्या दो पैसे की पाँच गौरईयां नहीं बिक्ती, तो भी परमेश्वर उनमें से एक को भी नहीं भूलता, वरं तुम्हारे सिर के सब बाल भी गिने हुए हैं, सो डरो नहीं, तुम बहुत गौरईयों से बढ़कर हो. मैं तुम से कहता हूँ, जो कोई मनुष्यों के सामने मुझे मान लेगा, उसे मनुष्य का पुत्र भी परमेश्वर के स्वर्गदूतों के सामने मान लेगा, परंतु जो मनुष्यों के सामने मुझे इंकार करे, उसका परमेश्वर के स्वर्गदूतों के सामने इंकार किया जो कोई मनुष्य के पुत्र के विरोध में कोई बात कहे, उसका वह अपराद क्षमा किया जाएगा, परंतु जो पवित्रात्मा की निंदा करे, उसका अपराद क्षमा न किया जाएगा, जब लोग तुम्हें सभाओं और हाकिमों और अधिकारियों के सामने ले जाएं, तो चिंता ना करना कि हम किस रीती से या क्या उत्तर दें, या क्या कहें, क्योंकि पवित्रात्मा उसी घली तुम्हें सिखा देगा, कि क्या कहना चाहिए, फिर भीड में से एक ने उससे कहा, हे गुरू, मेरे भाई से कहे कि पिता के संपत्ती मुझे बाट दे, उसने उससे कह हे मनुष्य, किसने मुझे तुम्हारा न्याई या बाटने वाला नियुक्त किया है, और उसने उनसे कहा चौकस रहो, और हर प्रकार के लोब से अपने आपको बचाये रखो, क्योंकि किसी का जीवन उसकी संपत्ती की बहुतायत से नहीं होता। उसने उनसे एक द्रश्टान्त कहा, कि किसी धन्मान की भूमी में बड़ी उपजवी, तव है अपने मन में विचार करने लगा, कि मैं क्या करूँ, क्योंकि मेरे यहां जगे नहीं, जहां अपनी उपज इत्यादी रखूँ। और उसने कहा, मैं यह करूँगा, मैं अपनी बखारियां तोड़कर उनसे बड़ी बनाऊंगा, और वहां अपना सब अन्न और संपत्ती रखूँगा, और अपने प्राण से कहूँगा, कि प्राण तेरे पास बहुत वर्शों के लिए बहुत संपत्ती रखी है, चैन कर ख पी, सुख से रहे, परंतु परमेश्वर ने उससे कहा, हे मूर्ख, इसी रात को तेरा प्राण तुझ से ले लिया जाएगा, तब जो कुछ तुने इखटा किया है, वह किसका होगा, ऐसा ही वह मनुष्य भी है, जो अपने लिए धन बटोरता है, परंतु परमेश्वर की द्रश्टी में धनी नहीं, फिर उसने अपने चेलों से कहा, इसलिए मैं तुम से कहता हूँ, अपने प्राण की चिंता न करो, कि हम क्या खाएंगे, ना अपने शरीर की क्या पहिनेंगे, क्योंकि भोजन से प्राण और वस्त्र से शरीर बढ़कर है, कवों पर ध्यान दो, वे ना बोते हैं, ना काटते, ना उनके भंडार और ना खत्ता होता है, तो भी परमेश्वर उन्हें पालता है, तुम्हारा मोल्य पक्षियों से कहीं अधिक है, तुम में से ऐसा कौन है, जो चिंता करने से अपनी अवस्ता में एक घड़ी भी बढ़ा सकता है, इसलिए य वे कैसे बढ़ते हैं, वे ना परिश्रम करते ना कातते हैं, तो भी मैं तुमसे कहता हूँ, कि सुलेमान भी अपने सारे विभाव में उनमें से किसी एक के समान वस्त्र पहने हुए न था, इसलिए यदि परमेश्वर मैदान की घास को जो आज है, और कल भाल में जोकी जा रहो कि क्या खाएंगे और क्या पिएंगे, और ना संधे करो, क्योंकि संसार की जातियां इन सब वस्तुओं की खोज में रहती हैं, और तुम्हारा पिता जानता है कि तुम्हें इन वस्तुओं की आवशक्ता है, परंतु उसके राज्य की खोज में रहो, तो ये जो पुराने नहीं होते, अर्थात स्वर्ग पर ऐसा धन इखटा करो, जो घटता नहीं, और जिसके निकट चोर नहीं जाता, और कीड़ा नहीं बिगारता, क्योंकि जहां तुम्हारा धन है, वहां तुम्हारा मन भी लगा रहेगा. तुम्हारी कमरे बंधी रहें, और तुम्हारे दिये जलते रहें, और तुम उन मनिश्यों के समान बनो, जो अपने स्वामी की बाठ देख रहे हों, कि वह ब्याह से कब लोटेगा, कि जब वह आकर द्वार खट-कटाए, तो तुरंत उसके लिए खोल दें. धन्य हैं वेदास, जिन्हें स्वामी आकर जागते पाए, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि वह कमर बांध कर उन्हें भोजन करने को बैठाएगा, और पास आकर उनकी सेवा करेगा. यदि वह रात के दूसरे पहर यद तीसरे पहर में आकर उन्हें जागते पाए, तो वेदास धन्य हैं. परंतु तुम यह जान लो, कि यदि घर का स्वामी जानता कि चोर किस घरी आएगा, तो जागता रहता, और अपने घर में सेंध लगने न देता, तुम भी तयार रहो क्योंकि जिस घरी तुम सोचते भी नहीं, उसी घरी मनुष्य का पुत्र आ जावेगा. तब अत्रस ने कहा, हे प्रभु, क्या यह द्रश्टांत तु हम ही से, यह सब से कहता है. प्रभु ने कहा, वह विश्वास योग्य और बुद्धिमान भंडारी कौन है, जिसका स्व उसे सच कहता हूं, वह उसे अपनी सब संपत्ती पर सरदार ठराएगा. परंतु यदि वह दास सोचन लगे, कि मेरा स्वामी आने में देर कर रहा है, और दासों और दासियों को मारने पीटने, और खाने पीने, और पियक्कर होने लगे, तो उस दास का स्वामी ऐसे दिन, क वह उसकी बाट जो हता न रहे, और ऐसी घली जिसे वह जानता न हो आएगा, और उसे भारी ताड़ना देकर, उसका भाग अविश्वासियों के साथ ठेराएगा, और वह दास, जो अपने स्वामी की इच्छा जानता था, और तयार न रहा, और ना उसकी इच्छा के अनु उससे बहुत मांगा जाएगा, और जिसे बहुत सौपा गया है, उससे बहुत मांगेंगे। पांच जन आपस में विरोध रखेंगे, तीन दो से और दो तीन से, पिता पुत्र से और पुत्र पिता से विरोध रखेगा, मां बेटी से और बेटी मां से, सास बहु से और बहु सास से विरोध रखेगी। और उसने भीड से भी कहा, जब बादल को पच्छिम से उठते देखते हो, तो तुरंत कहते हो कि वरशा होगी, और ऐसा ही होता है, और जब दखिना चलती देखते हो, तो कहते हो कि लूह चलेगी, और ऐसा ही होता है. हे कपटियो, तुम धर्ती और आकाश के रूप में भेद कर सकते हो, परंतु इस युग के विशे में क्यों भेद करना नहीं जानते, और तुम आप ही निर्णय क्यों नहीं कर लेते, कि उचित क्या है? जब तु अपने मुद्दई के साथ हाकीम के पास जा रहा है, तो मारगी में उस से छूटने का यतन कर ले, ऐसा नहो कि वह तुझे नियाई के पास खीच ले जाए, और नियाई तुझे प्यादे को सौपे, और प्यादा तुझे बंदी ग्रह में डाल दे, मैं तुम से कहता हूँ, कि जब तक तु दमली दमली भर न देगा, तब तक वहां से छूटने न पाएगा. लुका रचित सुसमचार तेरवा अध्याए उस से में कुछ लोग आ पहुँचे, और उस से उन गलीलियों की चर्चा करने लगे, जिनका लोहू पिलातूस ने उन ही के बलिदानों के साथ मिलाया था. यह सुन उसने उन से उत्तर में यह कहा, क्या तुम समचते हो, कि ये गलीली और सब गलीलियों से पापी थे, कि उन पर ऐसी विपत्ती पड़ी, मैं तुम से कहता हूँ की नहीं, परंतु यदि तुम मन न फिराओगे, तो तुम सब भी इसी रीती से नाश होगे. या क्या तुम समचते हो, कि वे अठारा जन, जिन पर शीलोह का गुम्मट गिरा, और वे दब कर मर गए, यरुशलें के और सब रहने वालों से अधिक अपराधी थे, मैं तुम से कहता हूँ की नहीं, परंतु यदि तुम मन न फिराओगे, तो तुम भी सब इसी रीती से नाश होगे, तिर उसने यह द्रश्टांत भी कहा, कि किसी की अंगूर की बारी में एक अंजीर का पेड लगा हुआ था, वे उसमें फल धूरने आया, परंतु न पाया, तब उसने बारी के रखवाले से कहा, देख, तीन वर्ष से मैं इस अंजीर के पेड में फल धूरने आता हूँ, परंतु नहीं पाता, इससे काट डाल, कि यह भूमी को भी क्यों रोके रहे, उसने उसको उत्तर दिया, कि हे स्वामी, इससे इस वर्ष तो और रहने दे, कि मैं इसके चारों और खोद कर खाद डालूं, सो आगे को फले तो भला, नहीं तो उसे काट डालना। और वह कुबड़ी हो गई थी, और किसी रीती से सीधी नहीं हो सकती थी। इशु ने उसे देख कर बुलाया और कहा, हे नारी, तू अपनी दुरबलता से छूट गई। तब उसने उस पर हात रखे, और वह तुरंत सीधी हो गई, और परमेश्वर की बढाई करने लगी। इसलिए कि ईशु ने सब्द के दिन उसे अच्छा किया था, आरादनालाय का सरदार रिसिया कर लोगों से कहने लगा, छे दिन हैं, जिन में काम करना चाहिए, सो उन्ही दिनों में आकर चंगे हो, परंतु सब्द के दिन में नहीं। यह सुनकर प्रभू ने उत्तर दे कर क हे कप्टियो, क्या सब्द के दिन तुम में से हर एक अपने बैल या गधे को थान से खोल कर पानी पिलाने नहीं ले जाता? और क्या उचित न था कि यह स्त्री जो इबराहिम की बेटी है, जिसे शैतान ने अठारा वर्ष से बांध रखा था, सब्द के दिन इस बंधन से चुडाई जाती? जब उसने ये बातें कहीं, तो उसके सब विरोधी लज्जित हो गए, और सारी भीर उन महिमा के कामों से जो वह करता था, आनंदित हुई. फिर उसने कहा परमेश्वर का राज्य किसके समान है? और मैं उसकी उप्मा किस से दूँ? वहराई के एक दाने क समान है, जिसने किसी मनुष्ण ने लेकर अपनी बारी में बोया, और वह बढ़कर पेड़ हो गया, और आकाश के पक्षियों ने उसकी डालियों पर बसेरा किया. उसने फिर कहा, मैं परमेश्वर के राज्य की उप्मा किस से दूँ? वह खमीर के समान है, जिसको किसी स्थ ने लेकर तीन पसेरी आटे में मिलाया, और होते होते सब आटा खमीर हो गया. वह नगर-नगर और गाउं गाउं होकर उपदेश करता हुआ, यरुशलेम की ओर जा रहा था, और किसी ने उससे पूछा, हे प्रभु, क्या उध्धार पाने वाले थोड़े हैं? उसने उनसे क पहा, सकेत द्वार से प्रवेश करने का यतन करो, क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ, कि बहुतेरे प्रवेश करना चाहेंगे और न कर सकेंगे. जब घर का स्वामी उठकर द्वार बंद कर चुका हो, और तुम बाहर खड़े हुए, द्वार खट-खटा कर कहने लगो, हे प् तुम ने हमारे बाजारों में उपदेश किया, परंतुवेह कहेगा, मैं तुम से कहता हूँ, मैं नहीं जानता, तुम कहा से हो, हे कुकर्म करने वालो, तुम सब मुझ से दूर हो, वहां रोना और दांक पीसना होगा. जब तुम इब्राहीम और इसहाक और याकूब और सब भविश्दवक्ताओं को परमेश्वर के राज में बैठे और अपने आपको बाहर निकाले हुए देखोगे, और पूर्व और पश्चिम, उत्तर और दखिन से लोग आकर परमेश्वर के राज के भोज में भागी और देखो, कितने पिछले हैं, वे प्रथम होंगे, और कितने जो प्रथम हैं, वे पिछले होंगे। उसी घड़ी कितने फरीसियों ने आकर उससे कहा, यहां से निकल कर चला जा, क्योंकि हिरोदेश तुझे मार डालना चाहता है। उसने उनसे कहा, जाकर उस लोमनी से कह कि देख मैं आज और कल दुष्टात्माओं को निकालता और बिमारों को चंगा करता हूँ और तीसरे दिन पूरा करूंगा, तो भी मुझे आज और कल और परसों चलना अवश्य है, क्योंकि हो नहीं सकता कि कोई भविश्वदक्ता यरुशलेम के बाहर मारा जाए. हे यरुशलेम, हे यरुशलेम, तु जो भविश्वदक्ताओं को मार डालती है, और जो तेरे पास भेजे गए, उन्हें पत्थरवा करती है, कितनी ही बार मैंने यह चाहा, कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पंकों के नीचे इखटे करती है, वैसे ही मैं भी ते तुम ना कहोगे, कि धन्य है वह, जो प्रभु के नाम से आता है, तब तक तुम मुझे फिर कभी न देखोगे। रोग था, इस परीशु ने विवस्थापकों और फरीशियों से कहा, क्या सब्ध के दिन अच्छा करना उचित है की नहीं, परंतु वे चुपचाप रहे, तब उसने उसे हाथ लगा कर चंगा किया और जाने दिया, और उनसे कहा कि तुम में से ऐसा कौन है, जिसका गधा या बैल कुए में गिर जाए, और वे सब्ध के दिन उसे तुरंट बाहर ना निकाल ले, वे इन बातों का कुछ उत्तर न दे सके, जब उसने देखा कि नेवता हरी लोग क्यों कर मुख्य मुख्य जगहें चुन लेते हैं, तो एक दृष्टान्त देकर उनसे कहा, जब कोई तुझे ब्याह में बुलाए, तो मुख्य जगह में न बैठना, कहीं ऐसा ना हो कि उसने तुझसे भी किसी बड़े को नेवता दिया हो, और जिसने तुझे और उसे दोनों को नेवता दिया है, आकर तुझसे कहे, कि इसको जगह दे, और तब तुझे लज्जित दिया है आए तो तुझ से कहे कि हे मित्र आगे बढ़कर बैठ तब तेरे साथ बैठने वालों के सामने तेरी बढ़ाई होगी क्योंकि जो कोई अपने आपको बढ़ा बनाएगा वह छोटा किया जाएगा और जो कोई अपने आपको छोटा बनाएगा वह बढ़ा किया जाए तब उसने अपने नेवता देने वाले से भी कहा, जब तू दिन का या रात का भोज करे, तो अपने मित्रों या भाईयों या कुटुम्बियों या धन्वान पणुसियों को न बुला, कहीं ऐसा न हो कि वे भी तुझे नेवता दें और तेरा बदला हो जाए, परंतु जब तू भोज करे, तो कंगालों, तुंडों, लंगणों और अंधों को बुला, तब तू धन्य होगा, क्योंकि उनके पास तुझे बदला देने को कुछ नहीं, परंतु तुझे धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा। उसके साथ भोजन करने वालों में से, एक ने ये बाते सुनकर उससे कहा, धन्य है वह, जो परमेशुर के राज में रोटी खाएगा। उसने उससे कहा, किसी मनुष ने बड़ी जेवनार की और बहुतों को बुलाया, जब भोजन तयार हो गया, तो उसने अपने दास के नेवताहारियों को कहला भेजा, कि आओ, अब भोजन तयार है, पर वे सब के सब क्षमा मांगने लगे, पहले ने उससे कहा, मैंने खेत मोल लिया है, और अवश्य है कि उससे देखू, मैं तुझसे बिंती करता हूँ, मुझे क्षमा करा दे। किया है, इसलिए मैं नहीं आ सकता। उस दास ने आकर अपने स्वामी को ये बातें कह सुनाई, तब घर के स्वामी ने क्रोध में आकर अपने दास से कहा, नगर के बाजारों और गलियों में तुरंत जाकर, कंगालों, टुंडों, लंगलों और अंधों को यहां ले आओ, दास ने फिर कहा, हे स्वामी, जैसे तूने कहा था, वैसे ही किया गया है, और फिर भी जगहा है। स्वामी ने दास से कहा, सलकों पर और बालों की ओर जाकर, लोगों को बर्बस ले ही आ, ताकि मेरा घर भर जाए, क्योंकि मैं तुम से कहता हूं, कि उन नेवते हुँ में से, कोई मेरी जेवनार को न चखेगा। और जब बड़ी भीड उसके साथ जा रही थी, तो उसने पीछे फिर कर उन से कहा, यदि कोई मेरे पास आए, और अपने पिता और माता और पतनी, और लड़के बालों, और भाईयों और भहिनों, वरन अपने प्राण को भी अप्रिये न जाने, तो वह मेरा चेला नहीं हो सकता, और जो कोई अपना क्रूस न उठाए, और मेरे पीछे न आए, वह भी मेरा चेला नहीं हो सकता, तुम में से कौन है, कि गढ़ बनाना चाहता हो, और पहले बैठ कर खर्च न जोडे, कि पूरा करने की विसात मेरे पास है की नहीं, कहीं ऐस नहीं हो कि जब नेव डाल कर तयार न कर सके, तो सब देखने वाले यह कहकर उसे ठटों में उडाने लगें, कि यह मनुश बनाने तो लगा, पर तयार न कर सका, या कौन ऐसा राजा है कि दूसरे राजा से युद्ध करने जाता हो, और पहले बैठ कर विचार न कर ले, कि जो बीस हजार लेकर मुझ पर चढ़ा आता है, क्या मैं दस हजार लेकर उसका सामना कर सकता हूं कि नहीं, नहीं तो उसके दूर रहते ही, वह दूतों को भेच कर मिलाप करना चाहेगा, इसी रीति से तुम में से जो कोई अपना सब कुछ त्याक न दे, तो वह मेरा चेला नहीं हो सकता, नमक तो अच्छा है, परंतु यदि नमक का स्वाद बिगड़ जाए, तो वह किस वस्तु से स्वादिष्ट किया जाएगा, वह ना तो भूमी के, और ना खाद के लिए काम में आता है, उसे तो लोग बाहर फेक देते हैं, जिसके सुनने के कान हो, वह सुन लुका रचित सु समचार पंदरवां अध्याए एक खो जाए, तो निन्नानवे को जंगल में छोड़कर उस खोईवी को, जब तक मिलना जाए, खोचता न रहे, और जब मिल जाती है, तवह बड़े आनंद से उसे कांधे पर उठा लेता है, और घर में आकर मित्रों और पडोसियों को इखटे करके कहता है, मेरे साथ आनं जाए, तो वह दिया बार कर, और घर जाड बुहार कर, जब तक मिलना जाए, जी लगा कर, खोजती न रहे, और जब मिल जाता है, तो वह अपने सखियों और पडोसियों को इखटी करके कहती है, कि मेरे साथ आनंद करो, क्योंकि मेरा खोया हुआ सिक्का मिल गया है, मैं फिर उसने कहा किसी मनुष के दो पुत्र थे, उन में से छुटके ने पिता से कहा, कि हे पिता संपत्ती में से जो भाग मेरा हो, वह मुझे दे दीजिये, उसने उनको अपनी संपत्ती बाट दी, और बहुत दिन न बीते थे कि छुटका पुत्र सब कुछ इखटा करके एक दूर देश को चला गया, और वहां कुकर्म में अपनी संपत्ती उला दी, जब वह सब कुछ खर्च कर चुका, तो उस देश में बड़ा अकाल पड़ा, और वह कंगाल हो गया, और वह उस देश के निवासियों में से एक के यहां जा पड़ा, उसने उसे अपने खेतों में सुवर चराने के लिए भेजा, और वह चायता था कि उन फलियों से जिने सुवर खाते थे अपना पेट भरे, और उसे कोई कुछ नहीं देता था, जब वह अपने आपे में आया, तब कहने लगा, कि मेरे पिता के कितने ही मजदूरों को भोजन से अधिक रोटी मिलती है, और मैं यहां भूका मर रहा हूँ, मैं अब उठकर अपने पिता के पास जाऊंगा, और उससे कहूंगा, कि पिताजी, मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है, अब इस योगी नहीं रहा, कि तेरा पुत्र कहलाओ, मुझे अपने एक मजदू की नाई रख ले, तब वह उठकर अपने पिता के पास चला, वह अभी दूर ही था, कि उसके पिता ने उसे देख कर तरस खाया, और दौड कर उसे गले लगाया, और बहुत चूमा, पुत्र ने उससे कहा, पिताजी, मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी मे पाप किया है, और अब इस योगी नहीं रहा कि तेरा पुत्र कहलाओ, परंतु पिता ने अपने दासों से कहा, जट अच्छे से अच्छा वस्तर निकाल कर उसे पहिनाओ, और उसके हाथ में अंगूठी और पाओं में जूतियां पहिनाओ, और पला हुआ बचला लाकर मार ताकि हम खाएं और आनन्द मनावें, क्योंकि मेरा यह पुत्र मर गया था, फिर जी गया है, खो गया था, अब मिल गया है, और वे आनन्द करने लगे। परंतु उसका जेठा पुत्र खेत में था, और जब वे आते हुए घर के निकट पहुचा, तो उसने गाने बजाने और नाचने का शब्द सुना, और उसने एक दास को बुला कर पूछा, यह क्या हो रहा है, उसने उससे कहा, तेरा भाई आया है, और तेरे पिता ने पला हुआ बचला कटवाया है, इसलिए कि उसे भला चंगा पाया है, यह सुनकर वे क्रोध से भर गया, और भीतर जाना न चाहा, परंतु उसका पिता बाहर आकर उसे मनाने लगा, उसने पिता को उत्तर दिया कि देख, मैं इतने वर्ष से तेरी सेवा कर रहा हूँ, और कभी भी तेरी आग्या नहीं ताली, तो भी तुने मुझे कभी एक बकरी का बच्चा भी ना दिया, कि मैं अपने मित्रों के साथ आनन्द करता, परंतु जब तेरा यह पुत्र जिसने तेरी संपत्ती वेश्याओं में उडा दी है आया, तो उसके लिए तुने पला हुआ बचळा कटवाया, उसने उससे कहा, पुत्र, तु सरवदा मेरे साथ है, और जो कुछ मेरा है, वे सब तेरा ही है, परंतु अ आनन्द करना और मगन होना चाहिए, क्योंकि यह तेरा भाई मर गया था, फिर जी गया है, खो गया था, अब मिल गया है। सब संपत्ती उड़ाय देता है, सो उसने उससे बुला कर कहा, यह क्या है जो मैं तेरे विश्य में सुन रहा हूँ, अपने भंडारी पन का लेखा दे, क्योंकि तु आगे को भंडारी नहीं रह सकता। तब भंडारी सोचने लगा, कि अब मैं क्या करूँ, क्योंकि मेरा स्वामी अब भंडारी का काम मुझसे छीन ले रहा है। मिट्टी तो मुझसे खोड़ी नहीं जाती, और भीक मांगने से मुझे लज्जा आती है। मैं समझ गया कि क्या करूँगा, ताकि जब मैं भंडारी के काम से छुड़ाया जाऊं, तो लोग मुझे अपने घरों में ले ले। और उसने अपने स्वामी के देंदारों में से एक को बुलाकर पहले से पूछा कि तुछ पर मेरे स्वामी का क्या आता है। उसने कहा सौ मन तेल। तब उसने उससे कहा कि अपनी खाता बही ले और बैठ कर तुरंत पचास लिख दे। फिर दूसरे से पूछा तुछ पर क्या आता है। उसने कहा सौ मन गेहु। तब उस इस ने उससे कहा अपनी खाता बही लेकर असी लिख दे। स्वामी ने उस अधरमी भंडारी को सराहा कि उसने चतुराई से काम किया है। क्योंकि इस संसार के लोग अपने समय के लोगों के साथ रीती विभारों में जोती के लोगों से अधिक चतुर हैं। और मैं तुमसे कहता हूँ कि अधर्म के धन से अपने लिए मित्र बना लो, ताकि जब वे जाता रहे, तो वे तुम्हें अनंत निवासों में ले लें। जो थोड़े से थोड़े में सच्चा है, वे बहुत में भी सच्चा है, और जो थोड़े से थोड़े में अधर्मी है, इसलिए जब تم अधर्म के धन में सच्चे न टहरे, तो सच्चा तुम्हें कौन सौपेगा, और यदि तुम पराए धन में सच्चे न टहरे, तो जो तुमहारा है, उसे तुम्हें कौन देगा? कोई दास दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, क्योंकि वह तो एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा, या एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुछ जानेगा, तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। फरीसी जो लोभी थे, ये सब बाते सुनकर उससे ठटों में उड़ाने लगे, उसने उनसे कहा, तुम तो मनुश्यों के सामने अपने आपको धर्मी ठहराते हो, परंतु परमेश्वर तुम्हारे मन को जानता है, क्योंकि जो वस्तु मनुश्यों की दृष्टी में महान है, वह परमेश्वर के निकट घ्रनित है, व्यवस्था और भविश्द्वक्ता युहनना तक रहे, उस समय से परमेश्वर के राज का सुसमचार सुनाया जा रहा है, और हर कोई उसमें प्रबलता से प्रवेश करता है, आकाश और प्रत्वी का टल जाना, व्यवस्था के एक बिंदू के मिठ जाने से सहज है, जो कोई अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से ब्याह करता है, वह वेविचार करता है, और जो कोई ऐसी त्यागी हुई स्त्री से ब्याह करता है, वह भी वेविचार करता है, एक धन्वान मनुश्य था, जो बैंजनी कपले और मलमल पहि पर छोड़ दिया जाता था, और वह चाहता था कि धन्वान की मेच पर की जूटन से अपना पेट भरे, बरन कुत्ते भी आकर उसके घाओं को चाटते थे, और ऐसा हुआ कि वह कंगाल मर गया, और स्वर्धूतों ने उसे लेकर इबराहीम की गोद में पहुचाया, और वह ध अन्वान भी मरा, और गाला गया, और अधलोक में उसने पीड़ा में पढ़े हुए अपनी आखे उठाई, और दूर से इबराहीम की गोद में लाजर को देखा, और उसने पुकार कर कहा, हे पिता इबराहीम, मुझ पर दया करके लाजर को भेज दे, ताकि वह अपनी स्मरण कर कि तु अपने जीवन में अच्छी वस्तवें ले चुका है, और वैसे ही लाजर बुरी वस्तवें, परन्तु अब वे यहां शांती पा रहा है, और तु तड़प रहा है, और इन सब बातों को छोड़, हमारे और तुमारे बीच एक भारी गढ़ा ठहराया गया ह कि जो यहां से उस पार तुमारे पास जाना चाहें, वे न जा सकें, और न कोई वहां से इस पार हमारे पास आ सकें। उसने कहा, तो हे पिता मैं तुझ से बिंती करता हूँ, कि तु उससे मेरे पिता के घर भेज, क्योंकि मेरे पांच भाई हैं, वे उनके सामने इन बातों की गवाही दे, ऐसा ना हो कि वे भी इस पीड़ा की जगह में आएं। इबराहीम ने उससे कहा, उनके पास तो मूसा और भविश्दक्ताओं की पुस्तके हैं, वे उनकी सुने। उसने कहा, नहीं है पिता इबराहीम, पर यदी कोई मरे हुओ में से उनके पास जाए, तो वे मन फिराएंगे। उसने उससे कहा, कि जब वे मूसा और भविश्दक्ताओं की नहीं सुनते, तो यदी मरे हुओ में से कोई जी भी उठे, तो भी उसकी नहीं मानेंगे। लुका रचित सुसमचार, सत्रमा अध्याय, फिर उसने अपने चेलों से कहा, हो नहीं सकता, कि ठोकरें ना लगें, परंतु हाए उस मनुष्व पर, जिसके कारण में आती हैं, जो इन छोटों में से किसी एक को ठोकर खिलाता है, उसके लिए यह भला होता, कि चक्की का पा राई अपराद करें, तो उसे समझा, और यदि पच्चताए, तो उसे क्षमा कर, यदि दिन भर में वे सात बार तेरा अपराद करें, और सातों बार तेरे पास फिर आकर कहें, कि मैं पच्चताता हूं, तो उसे क्षमा कर, तब प्रेड़तों ने प्रभु से कहा, हमारा व खड़कर समुद्र में लग जा, तो वह तुम्हारी मान लेता। पर तुम में से ऐसा कौन है, जिसका दास हल जोतता, या भेड़ें चराता हो, और जब वह खेत से आए, तो उससे कहे तुरंत आकर भोजन करने बैठ, और यह न कहे कि मेरा खाना तयार कर, और जब तक मैं का निहोरा मानेगा, कि उसने वही काम किये जिसकी आग्या दी गई थी, इसी रीती से तुम भी, जब उन कामों को कर चुको, जिसकी आग्या तुम्हें दी गई थी, तो कहो, हम निकम्मेदास हैं, कि जो हमें करना चाहिए था, वही किया है, और ऐसा हुआ, कि वह यरुशल को जाते हुए सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था, और किसी गाउं में प्रवेश करते समय उसे दस कोड़ी मिले, और उन्होंने दूर खड़े होकर उँचे शब्द से कहा, हे इशु, हे स्वामी, हम पर दया कर, उसने उन्हें देख कर कहा, जाओ, और अपने त परमेश्वर की बढाई करता हुआ लोटा, और इशु के पाउं पर मुह के बल गिरकर उसका धन्यवात करने लगा, और वे सामरी था, इस पर इशु ने कहा, क्या दसों शुध न हुए, तो फिर वे नो कहा है, क्या इस परदेश्वी को छोड़ कोई और न निकला, जो पर कि परमेश्वर का राज्य कब आएगा, तो उसने उनको उत्तर दिया कि परमेश्वर का राज्य प्रगट रूप से नहीं आता, और लोग ये ना कहेंगे कि देखो यहां है या वहां है, क्योंकि देखो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे बीच में है, और उसने चेलों स वे दिन आएंगे जिसमें तुम मनुष के पुत्र के दिनों में से एक दिन को देखना चाहोगे और नहीं देखने पाओगे। लोग तुम से कहेंगे, देखो वहाँ है या देखो यहाँ हैं, परंतु तुम चले न जाना, और न उनके पीछे हो लेना, क्योंकि जैसे बिजल आकाश की एक ओर से कौंध कर, आकाश की दूसरी ओर चमकती है, वैसे ही मनुष का पुत्र भी अपने दिन में प्रगट होगा, परंतु पहले अवश्य है कि वह बहुत दुख उठाएं, और इस युक के लोग उसे तुछ ठहराएं, जैसा नुह के दिनों में हुआ था, व जल प्रेले ने आकर उन सब को नाश किया, और जैसा लूत के दिनों में हुआ था, कि लोग खाते पीते, लेन देन करते, पेड़ लगाते और घर बनाते थे, परंतु जिस दिन लूत सदोम से निकला, उस दिन आग और गंधक, आकाश से बरसी और सब को नाश कर दिया, और उसका सामान घर में हो, वह उसे लेने को न उतरे, और वैसे ही, जो खेत में हो, वह पीछे न लोटे, लूत की पत्नी को स्मरन रखो, जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे, वह उसे खोएगा, और जो कोई उसे खोए, वह उसे जीवित रखेगा, मैं तुमसे कहता हू उस रात दो मनुष्य एक खाट पर होंगे, एक ले लिया जाएगा, और दूसरा छोड़ दिया जाएगा, दो स्त्रियां एक साथ चक्की पीस्ती होंगी, एक ले ली जाएगी, और दूसरी छोड़ दी जाएगी, दो जन खेत में होंगे, एक ले लिया जाएगा, और दूस लुका रचित सुसमचार अठारवा अध्याए उसके पास आ आ कर कहा करती थी, कि मेरा न्याए चुका कर मुझे मुद्दई से बचा। उसने कितने समय तक तो न माना, परंतु अंत में मन में विचार कर कहा, यदिपी मैं न परमेश्वर से डरता, और न मनुश्यों की कुछ परवा करता हूँ, तो भी यह विद्वा मुझ सताती रहती है, इसलिए मैं उसका न्याए चुकाऊंगा, कहीं ऐसा न हो, कि घड़ी घड़ी आकर अंत को मेरी नाक में दम करे। प्रभु ने कहा सुनो, कि यह अधर्मी न्याए क्या कहता है, सो क्या, परमेश्वर अपने चुने हुओं का न्याए न चुकाएगा, जो र तो भी मनुष्य का पुत्र जब आएगा, तो क्या वह प्रत्वी पर विश्वास पाएगा, और उसने कितनों से जो अपने उपर भरोसर रखते थे, कि हम धर्मी हैं, और औरों को तुछ जानते थे, यह द्रश्टांत कहा, कि दो मनुष्य मंदिर में प्रात्ना करने के लि कि मैं और मनुष्यों की नाई अंधेर करने वाला अन्याई और व्यभिचारी नहीं, और ना इस चुंगी लेने वाले के समान हूँ, मैं सब ताह में दो बार उपवास करता हूँ, मैं अपनी सब कमाई का दस्वा अंश भी देता हूँ, परंतु चुंगी लेने वाले ने दूर खड़े होकर स्वर्ग की ओर आंखें उठाना भी ना चाहा, वरन अपनी चाती पीट पीट कर कहा, हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर, मैं तुमसे कहता हूँ, कि वह दूसरा नहीं, परंतु यही मनुष्य धर्मी ठहराया जाकर अपने घर गया, क्योंकि जो को अपने आपको बड़ा बनाएगा, वह छोटा किया जाएगा, और जो अपने आपको छोटा बनाएगा, वह बड़ा किया जाएगा, फिर लोग अपने बच्चों को भी उसके पास लाने लगे, कि वह उन पर हात रखे, और चेलों ने देखकर उने डाटा, येश्व ने अच्छों को पास बुला कर कहा, बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना ना करो, क्योंकि परमेश्वर का राज्य ऐसों ही का है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि जो कोई परमेश्वर के राज्य को बालक की नाई ग्रहन न करेगा, वे उसमें कभी प्रवेश करने न किसी सरदार ने उस से पूछा, हे उत्तम गुरू, अनंत जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ, यिश्व ने उस से कहा, तू मुझे उत्तम क्यों कहता है, कोई उत्तम नहीं, केवल एक अर्थात परमेश्वर, तू आग्याओं को तो जानता है कि वे विचार ना करना, हत्या ना करना, और चोरी ना करना, जूटी गवाही न देना, और अपने पिता और अपनी माता का आदर करना, उस ने कहा, मैं तो इन सब को लड़कपन ही से मानता आया हूं, यह सुन ईश्व ने उस से कहा, तुझ में अब भी एक बात की घटी है, अपना सब कु सुनकर बहुत उदास हुआ क्योंकि वह बड़ा धनी था, इशु ने उसे देख कर कहा, धनवानों का परमेश्व के राज में प्रवेश करना कैसा कठिन है, परमेश्व के राज में धनवान के प्रवेश करने से ऊट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है, और सुन पर बार छोड़कर तेरे पीछे हो लिये हैं, उसने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि ऐसा कोई नहीं, जिसने परमेश्वर के राज्ज के लिए घर या पत्नी या भाईयों, या माता-पिता या लड़के बालों को छोड़ दिया हो, और इस समय कई गुणा अधिक न ये भविश्ड़कताओं के द्वारा लिखी गई हैं, वे सब पूरी होंगी, क्योंकि वे अन जातियों के हाथ में सौपा जाएगा, और वे उससे ठटों में उडाएंगे, और उसका अपमान करेंगे, और उस पर ठूकेंगे, और उससे कोडे मारेंगे, और घात करेंगे, और वे तीसरे दिन जी उठेगा, और उन्होंने इन बातों में से कोई बात न समझी, और यह बात उनसे छिपी रही, और जो कहा गया था, वे उनकी समझ में न आया, जब वे यरियों के निकट भूचा, तो एक अंधा सड़क किनारे बैठा हुआ भीक मांग रहा था, और वे भीड के चलने की आहट सुनकर पूचने लगा, यह क्या हो रहा है, उन्होंने उसको बताया कि इश्यू नासरी जा रहा है, तब उसमें पुकार के कहा, हे इश्यू, दावुद की संतान मुझ पर दया कर, जो आगे जाते थे, वे उसे डाटने लगे, कि चुप रहे, प उसने उससे यह पूचा, तु क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करो, उसने कहा, हे प्रभु यह कि मैं देखने लगू, इश्यू ने उससे कहा, देखने लग, तेरे विश्वास ने तुझे अच्छा कर दिया है, और वह तुरंत देखने लगा, और परमेश्वर की बढाई लुका रचित सुसमचार, उन्नीसमा ध्याय वाला था, जब इश्यू उस जिगह पहुचा, तो उपर द्रश्टी करके उससे कहा, हे जक्कई, जट उतरा, क्योंकि आज मुझे तेरे घर में रहना आवश्य है, वह तुरंत उतर कर आनंद से उससे अपने घर को ले गया, यह देखकर सब लोग कुड़कुडा कर कहने ल गालों को देता हूँ, और यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है, तो उसे चौगुना फेर देता हूँ, तबीश्यू ने उससे कहा, आज इस घर में उध्धार आया है, इसलिए कि यह भी इब्राहीम का एक पुत्र है, क्योंकि मनुश्य का पुत्र खोय हुणने, और उनका उध्धार करने आया है, जब वे ये बाते सुन रहे थे, तो उसने एक द्रश्टान कहा, इसलिए कि वे यरुश्यलेम के निकट था, और वे समस्ते थे, कि परमेश्वर का राज अभी प्रगठ हुआ चाहता है, सो उसने कहा, एक धनी मनुश्य दूर द लेन देन करना, परम्तु उसके नगर के रहने वाले उससे बैर रखते थे, और उसके पीछे दूतों के द्वारा कहला भेजा, कि हम नहीं चाहते, कि यह हम पर राज्य करे, जब वे राजपत पाकर लोट आया, तो ऐसा हुआ कि उसने अपने दासों को, जिन्हें रोकर दी थी अपने पास बुलवाया, ताकि मालुम करे कि उन्होंने लेन देन से क्या-क्या कमाया, तब पहले ने आकर कहा, हे स्वामी, तेरे मुहर से दस और मुहरे कमाई हैं, उसने उससे कहा, धन्य, हे उत्तमदास, तुझे धन्य है, तु बहुत ही थोड़े में विश्वासी न भी पांच नगरों पर हाकिम हो जा, तीसरे ने आकर कहा, हे स्वामी, देख, तेरी मुहरे ये है, जिसे मैंने अंगोचे में बांध रखी, क्योंकि मैं तुझ से डरता था, इसलिए कि तु कठोर मनुष्य है, जो तुने नहीं रखा, उसे उठा लेता है, और जो तुने न धोर मनुष्य हूँ, जो मैंने नहीं रखा, उसे उठा लेता, और जो मैंने नहीं बोया, उसे काटता हूँ, तो तुने मेरे रुपिय कोठी में क्यों नहीं रख दिये, कि मैं आकर ब्याज समेत ले लेता, और जो लोग निकट खड़े थे, उसने उनसे कहा, वे मुहर, उ उसे दिया जाएगा और जिसके पास नहीं उससे वह भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा परंतु मेरे उन बैरियों को जो नहीं चाहते थे कि मैं उन पर राज्य करूं उनको यहां लाकर मेरे सामने घात करो। यह बातें कहकर वहे रुशलेम की ओर उनके आगे आगे चला और जब वहे जैतून नाम पहाड पर बैत फगे और बैतनिहा के पास पहुँचा तो उसने अपने चेलों में से दोग को यह कहके भेजा कि सामने के गाओं में जाओ और उसमें पहुचते ही एक गदही का बच्च जिस पर कभी कोई सवार नहीं हुआ बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा उसे खोल कर लाओ और यदि कोई तुमसे पूछे कि क्यों खोलते हो तो यह कह देना कि प्रभु को इसका प्रियोजन है जो भेजे गए थे उन्होंने जाकर जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया इसका प्रियोजन है वे उसको इश्य के पास ले आए और अपने कपड़े उस बच्चे पर डाल कर इश्य को उस पर सवार किया जब वे जा रहा था तो वे अपने कपड़े मार्ग में बिच्छाते जाते थे और निकट आते हुए जब वे जैतून पहार की धलान पर पहु है वे राजा जो प्रभु के नाम से आता है स्वर्ग में शांती और अकाश मंडल में महिमा हो तब भीड में से कितने फरीसिये उससे कहने लगे हे गुरु अपने चेलों को डांट उसने उत्तर दिया कि तुम से कहता हो यदि ये चुप रहें तो पत्थर चिला उठेंगे जब वे निकट आया तो नगर को देखकर उस पर रोया और कहा क्या ही भला होता कि तू हाँ तू ही इसी दिन में कुशल की बातें जानता परंतु अब वे तेरी आँखों से छिप गई हैं क्योंकि वे दिन तुझ पर आएंगे कि तेरे बैरी मोर्चा बांध कर तुझे घे पर पत्थर भी न छोड़ेंगे क्योंकि तूने वे अवसर जब तुझ पर क्रपा द्रश्टी की गई ना पहचाना तब वे मंदिर में जाकर बेचने वालों को बाहर निकालने लगा और उनसे कहा लिखा है कि मेरा घर प्रार्थना का घर होगा परंतु तुमने उसे की खोह बना दिया है और वह प्रते दिन मंदिर में उपदेश करता था और महायाजक और शास्त्री और लोगों के रईस उसे नाश करने का अवसर ढूरते थे परंतु कोई उपाए ना निकाल सके कि यह किस प्रकार करें क्योंकि सब लोग बड़ी चाह से उसकी सुनते थे एक दिन ऐसा हुआ कि जब वह मंदिर में लोगों को उपदेश देता और सुसमचार सुना रहा था तो महायाजक और शास्त्री पुर्णियों के साथ पास आकर खड़े हुए और कहने लगे कि हमें बता तु इन कामों को किस अधिकार से करता है और वह कौन है जिसने तुझ से एक बात पूछता हूँ मुझे बताओ यहन्ना का बप्तिस्मा स्वर्ग की और से था या मनुश्यों की और से था तब वे आपस में कहने लगे कि यदि हम कहें स्वर्ग की और से तो वे कहेगा फिर तुमने उसकी प्रतीती क्यों ना की और यदि हम कहें मनुश्यों की औ तो सब लोग हमें पत्थरवा करेंगे, क्योंकि वे सचमुच जानते हैं कि यहनना भविश्व द्वक्ता था। सो उन्होंने उत्तर दिया, हम नहीं जानते कि वे किस की ओर से था। ईश्व ने उनसे कहा, तो मैं भी तुमको नहीं बताता कि मैं ये काम किस अधिकार से करता ह तब है लोगों से यह द्रश्टानत कहने लगा, कि किसी मनुष्ट ने दाख की बारी लगाई और किसानों को उसका ठेका दे दिया, और बहुत दिनों के लिए परदेश चला गया। समय पर उसने किसानों के पास एक दास को भेजा, कि वे दाख की बारी के कुछ फलों का भ पर उसने तीसरा भेजा, और उन्होंने उसे भी घायल करके निकाल दिया, तब दाख की बारी के स्वामी ने कहा, मैं क्या करूं, मैं अपने प्रिय पुत्र को भेजूंगा, क्या जाने वे उसका आदर करें, जब किसानों ने उसे देखा, तो आपस में विचार करने लगे कि यह तो वारिस है, आओ, हम उसे मार डालें, कि मिरास हमारी हो जाए, और उन्होंने उसे दाख की बारी के बाहर निकाल कर मार डाला, इसलिए दाख की बारी का स्वामी उनके साथ क्या करेगा, वह आकर उनकिसानों को नाश करेगा, और दाख की बारी औरों को सौपेगा, यह सुनकर उन्होंने कहा, परमेश्वर ऐसा न करे। उसने उनकी और देखकर कहा। फिर यह क्या लिखा है कि जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था, वही कोने का सिरा हो गया। जो कोई उस पत्थर पर गिरेगा, वह चकना चूर हो जाएगा, और जिस पर वह गिरेगा, उसको पीस डालेगा। उसी घड़ी शास्त्रियों और महायाजकों ने उसे पकड़ना चाहा, क्योंकि समझ गए कि उसने हम पर यह द्रश्टान कहा, परंतु वे लोगों से डरे। और वे उसकी ताक में लगे, और भेदिये भेजे, कि धर्म का भेश धर कर उसकी कोई न कोई बात पकड़े, कि उसे हाकिम के हाथ और अधिकार में सौप दे। उन्होंने उससे यह पूछा, कि हे गुरु हम जानते हैं कि तू ठीक कहता और सिखाता भी है, और किसी का पक्षपात नहीं करता, वरन परमेश्वर का मार्ग सच्चाई से बताता है, क क्या हमें कैसर को कर देना उचित है कि नहीं? उसने उनकी चतुराई को ताल कर उनसे कहा, एक दिनार मुझे दिखाओ, इस पर किस की मूर्ती और नाम है? उन्होंने कहा कैसर का, उसने उनसे कहा, तो जो कैसर का है, वह कैसर को दो, और जो परमेश्वर का है, वह परमेश्व वे लोगों के सामने उस बात को पकर न सके, बरन उसके उत्तर से अचम्भित होकर चुप रह गए। फिर सदूकी, जो कहते हैं कि मरे हुऊं का जी उठना है ही नहीं, उनमें से कितनों ने उसके पास आकर पूछा, कि हे गुरु, मूसा ने हमारे लिए यह लिखा है, कि यदि किसी का भाई अपनी पत्नी की रहते हुए बिना संतान मर जाए, तो उसका भाई उसकी पत्नी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वंश उत्पन करे। सो साथ भाई थे, पहला भाई ब्याह करके बिना संतान मर गया, फिर दूसरे और तीसरे ने भी उस त्री को ब्याह इस रीती से सातों बिना संतान मर गए, सब के पीछे वह स्त्री भी मर गई, सो जी उठने पर वह उन में से किसकी पतनी होगी, क्योंकि वह सातों की पतनी हो चुकी थी, ईश्यु ने उनसे कहा, कि इस युग के संतानों में तो ब्याहशादी होती है, पर जो लोग इस योगे ठहरेंगे कि उस युग को और मरे हुएं में से जी उठना प्राक्त करें, उनमें ब्याहशादी न होगी। वे फिर मरने के भी नहीं क्योंकि वे स्वर्दूतों के समान होंगे और जी उठने के संतान होने से परमेश्वर के भी संतान होंगे। परंतु इस बात को कि मरे हुए जी उढ़ते हैं, मूसा ने भी जाली की कथा में प्रगट की है, कि वह प्रभु को इब्राहीम का परमेश्वर और इसहाग का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर कहता है. परमेश्वर तो मुर्दों का नहीं, परंतु जीवतों का परमेश्वर है, क्योंकि उसके निकट सब जीवित हैं. तब यह सुनकर शास्त्रियों में से कितनों ने यह कहा, कि हे गुरु, तुने अच्छा कहा, और उन्हें फिर उससे कुछ और पूछने का हियाव ना हुआ. मेरे दहिने बैठ, जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पाओं के तले न कर दूँ. दावुद तो उसे प्रभु कहता है, तो फिर वह उसकी संतान, क्योंका ठैरा? जब सब लोग सुन रहे थे, तो उसने अपने चेलों से कहा, शास्त्रियों से चौकस रहो, जिनको लंबे-Lंबे वस्त्र पहिने हुए फिर ना भाता है, और जिन्हें बाजारों में नमस्कार, और सभाओं में मुख्य आसन और जेवनारों में मुख्य स्थान प्रिये ये बहुत ही दंड पाएंगे। क्योंकि उन सब ने अपनी अपनी बढ़ती में से दान में कुछ डाला है, परंतु इसने अपनी घटी में से अपनी सारी जीव का डाल दी है। उन्होंने उस से पूछा, हे गुरू, ये सब कब होगा? और ये बातें जब पूरी होने पर होंगी, तो उस समय का क्या चिन होगा? उसने कहा चौकस रहो कि भरमाएं न जाओ, क्योंकि बहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे कि मैं वही हूँ, और ये भी कि समय निकट आ पहुँचा है, तुम उनके पीछे न चले जाना, और जब तुम लडाईयों और बलूओं की चर्चा सुनो, तो घबरा न जाना, क्यों परंतो उस समय तुरंत अंत न होगा। और राजाओं और हाकिमों के सामने ले जाएंगे, पर ये तुम्हारे लिए गवाही देने का अवसर हो जाएगा। इसलिए अपने अपने मन में ठान रखो, कि हम पहले से उत्तर देने की चिंता न करेंगे, क्योंकि मैं तुम्हें ऐसा बोल और बुद्धी दूंगा, कि तुम्हारे सब विरोधी, सामना या खंडन ना कर सकेंगे, और तुम्हारे मातपिता और भाई और कुटुम्ब और मित्र भी तुम्हें पकड़वाएंगे, यहां तक कि तुम्हें से कितनों को मरवा डालेंगे, और मेरे नाम के कारण सब लोग तुम से बैर करेंगे, पर तो तुम्हारे सिर का एक बाल भी बांका ना होगा, अपने धीरत से तुम अपने प्राणों को बचाये रखोगे। पूरी हो जाएंगी, उन दिनों में जो गर्भवती और दूद पिलाती होंगी, उनके लिए हाए, हाए, क्योंकि देश में बड़ा क्लेश और इन लोगों पर बड़ी आपत्ती होगी, वे तलवार के कौर हो जाएंगे, और सब देशों के लोगों में बंदुए होकर चिन्न दिखाई देंगे और प्रत्वी पर देश देश के लोगों को संकट होगा, क्योंकि वे समुद्र के गरजने और लहरों के कोला हल से घबरा जाएंगे, और भै के कारण और संसार पर आने वाली घटनाओं की बाठ देखते देखते, लोगों के जी में जी ना रहेगा, क्योंकि आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी, तब वे मनुष के पुत्र को सामर्थ और बड़ी महिमा के साथ बादल पर आते देखेंगे, जब ये बाते होने लगे, तो सीधे होकर अपने सिर उपर उठाना, क्योंकि तुम्हारा छुटकारा निकट होगा। उसने उनसे एक ग्रश्टांत भी कहा, कि अंजीर के पेड और सब पेड़ों को देखो, जो ही उनकी कोपले निकलती हैं, तो तुम देखकर आप ही जान लेते हो कि ग्रीश्म काल निकट है, इसी रीती से जब तुम ये बाते होते देखो, तब जान लो कि परमेश्वर का परम तु मेरी बातें कभी न टलेंगी, इसलिए सावधान रहो, ऐसा नहो कि तुम्हारे मन खुमार और मतवाले पन और इस जीवन की चिंताओं से सुस्थ हो जाएं, और वह दिन तुम पर फंदे की नाई अचानक आ पड़े, क्योंकि वह सारी प्रत्वी के सब रहने वाल पर इसी प्रकार आ पड़ेगा, इसलिए जागते रहो, और हर समय प्रार्थना करते रहो, कि तुम इन सब आने वाली खटनाओं से बचने, और मनुष के पुत्र के सामने ख़ले होने के योग्य बनो, और वह दिन को मंदिर में उपदेश करता था, और रात को बाहर जाकर जैतून नाम पहार पर रहा करता था, और भोर को तड़के सब लोग उसकी सुनने के लिए मंदिर में उसके पास आया करते थे। और शैतान यहुदा में समाया जो इसकरियोती कहलाता और बारह चेलों में गिना जाता था, उसने जाकर महायाजकों और पहरूँ के सरदारों के साथ बातचीत की कि उसको किस प्रकार उनके हाथ पकड़वाए, वे आनंदित हुए और उसे रुपिय देने का वचन किया, उ इसमें फसह का मेमना बली करना अवश्य था, और ईशु ने पत्रस और युहनना को यह कह कर भेजा, कि जाकर हमारे खाने के लिए फसह तयार करो, उन्होंने उससे पूछा, तु कहा चाहता है कि हम तयार करें, उसने उनसे कहा, देखो, नगर में प्रवेश करते ही, एक जल का घड़ा उठाए हुए तुम्हें मिलेगा, जिस घर में वह जाए, तुम उसके पीछे चले जाना, और उस घर के स्वामी से कहो, कि गुरू तुझसे कहता है, कि वह पाहुन शाला कहा है, जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसह खाओ, वह तुम्हें एक सजी सजाई, बड़ी अटारी दिखा देगा, वहां तयारी करना, उन्होंने जाकर जैसा उसने उनसे कहा था, वैसा ही पाया, और फसह तयार किया, जब घड़ी पहुची, तुम्हें प्रेड़तों के साथ भोजन करने बैठा, और उसने उनसे कहा, मुझे बड़ी लालसा थी, कि दुख भोगने से पहले यह फसह तुम्हारे साथ खाऊं, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं, कि जब तक वह परमेश्वर के राज में पूरा ना हो, तब तक मैं उसे कभी न खाऊंगा, तब उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया, और कहा, इसको लो, और आपस में बांट लो, क्योंक और उनको यह कहते हुए दी, कि यह मेरी दे है, जो तुम्हारे लिए दी जाती है, मेरे स्मरण के लिए यही किया करो। इसी रीती से उसने बियारी के बाद कटोरा भी यह कहते हुए दिया, कि यह कटोरा मेरे उस लोहु में, जो तुम्हारे लिए बाहया जाता है, नई व पर हाई उस मनुष्य पर जिसके द्वारा वह पकड़वाया जाता है। तब वे आपस में पूछ पाच करने लगे कि हम में से कौन है जो यह काम करेगा। उन में यह वाद विवाद भी हुआ कि हम में से कौन बड़ा समझा जाता है। उसने उनसे कहा, अन्य जातियों के विकार रखते हैं, वे उपकारक कहलाते हैं, परंतु तुम ऐसे न होना, बरं जो तुम में बड़ा है, वे छोटे की नाई, और जो प्रधान है, वे सेवक की नाई बने। क्योंकि बड़ा कौन है? वे जो भोजन पर बैठा या वे जो सेवा करता है? क्या वे नहीं जो भो मेरे पिता ने मेरे लिए एक राज्य ठहराया है, वैसे ही मैं भी तुम्हारे लिए ठहराता हूँ, ताकि तुम मेरे राज्य में मेरी मेज पर खाओ पियो, बरन सिहासनों पर बैट कर इस्राइल के बारह गोत्रों का न्याय करो, शमौन, हे शमौन, देख, शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया है कि यहूं की नई फटके, परन्तु मैंने तेरे लिए बिंती की, कि तेरा विश्वास जाता ना रहे, और जब तू फिरे, तो अपने भाईयों को स्थिर करना। उसने उससे कहा, हे प्रभु, मैं तेरे साथ बंदिग रह जाने, वरन मरने को भी त यार हूं। उसने कहा, हे पत्रस, मैं तुझ से कहता हूं कि आज मुर्ग बांग न देगा, जब तक तू तीन बार मेरा इंकार न कर लेगा, कि मैं उसे नहीं जानता। और उसने उनसे कहा, कि जब मैंने तुम्हें बटवे और जोली और जूते बिना भेजा था, तो क्या तुमको किसी वस्तू की घटी हुई थी? उन्होंने कहा, किसी वस्तू की नहीं. उसने उनसे कहा, परंतु अब जिसके पास बटव हो, वह उसे ले, और वैसे ही जोली भी, और जिसके पास तलवार ना हो, वह अपने कप्ड़े बेचकर एक मोल ले. क्योंकि मैं तुमसे कहत कि यह जो लिखा है कि वह अपराधियों के साथ किना गया, उसका मुझ में पूरा होना अवश्य है, क्योंकि मेरे विश्य की बातें पूरी होने पर हैं। उन्होंने कहा, हे प्रभु, देख, यहां दो तलवारे हैं, उसने उनसे कहा, बहुत हैं। तब वे बाहर निकलकर अपनी रीती के अनुसार, जैतून के पहाड पर गया, और चेले उसके पीछे हो लिए, उस जगे पहुँचकर उसने उनसे कहा, प्रार्थना करो कि तुम परिक्षा में ना पड़ो, और वे आप उनसे अलग, एक धेला फेंकने के टप्पे भर गया, और घुटने टेक कर प्रार्थना करने लगा, कि हे पिता, यदि तू चाहे तो इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले, तो भी मेरी नहीं, परंतु तेरी ही इच्छा पूरी हो, तब स्वर्ग से एक दूत उसको दिखाई दिया, जो उसे सामर्थ देता था, और वे अत्यंत संक में व्याकुल होकर और भी हिर्दय वेदना से प्रार्थना करने लगा, और उसका पसीना मानो लोहु की बड़ी बड़ी बूंदों की नाई भूमी पर गिर रहा था, तब वे प्रार्थना से उठा और अपने चेलों के पास आकर उन्हें उदासी के मारे सोता पाया, और उ यहूदा था, उनके आगे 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 आ रहा था, वे इशु के पास आया कि उसका चूमा ले, इशु ने उससे कहा, हे यहूदा, क्या तू चूमा लेकर मनुश्य के पुत्र को पकड़वाता है? उसके साथीं उने जब देखा कि क्या होने वाला है, तो कहा, हे प्रभु, क्या हम तलवार चलाएं? और उन में से एक ने महायाजक के दास पर चला कर उसका दाहिना कान उडा दिया. इस पर ईशु ने कहा अब बस करो और उसका कान छूकर उसे अच्छा किया. तब ईशु ने महायाजकों और मंदिर के पहरों के सरदारों और पुरुनियों से जो उस पर चढ़ आये थे कहा, क्या तुम मुझे डाकू जानकर तलवारें और लाठ्या लिये हुए निकले हो? जब मैं मंदिर में हर दिन तुमारे साथ था, तो तुमने मुझ पर हाथ न डाला, पर यह तुमारी घड़ी है, और अंदकार का अधिकार है. फिर वे उसे पकड़ क ले चले और महायाजक के घर में लाए और पतरस दूर ही दूर उसके पीछे पीछे चलता था. और जब वे आंगन में आग सुलगा कर इखटे बैठे, तो पतरस भी उनके बीच में बैठ गया, और एक लॉंडी उसे आग के उज्याले में बैठे देखकर और उसकी ओर ताक कर कहने लगी, यह भी तो उसके साथ था, परंतो उसने यह कहकर इंकार किया, कि हे नारी, मैं उसे नहीं जानता. थोड़ी देर बाद किसी और ने उसे देख कर कहा, तू भी तो उनहीं में से है, पतरस ने का, हे मनुष, मैं नहीं हूँ. कोई घंटे भर के बाद, एक और मन मनुष, दर्टा से कहने लगा, निश्चे यह भी तो उसके साथ था, क्योंकि यह गलीली है. पतरस ने कहा, हे मनुष, मैं नहीं जानता कि तू क्या कहता है. वह कही रहा था कि तुरंत मुर्ग ने बांग दी, तब प्रभू ने घूम कर पतरस की ओर देखा, और पतरस को प आज मुर्ग के बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा, और वह बाहर निकल कर फूट फूट कर रोने लगा. जो मनुष्य यिश्यू को पकड़ हुए थे, वे उसे ठटों में उडा कर पीटने लगे, और उसकी आँखें धाप कर उससे पूछा, कि पूट सी और भी निंदा की बातें उसके विरोध में कहीं. जब दिन हुआ तो लोगों के पुरनिये और महायजक और शास्त्री खटे हुए, और उससे अपनी महासभा में लाकर पूछा, यदि तू मसीह है तो हमसे कह दे. उसने उनसे कहा, यदि मैं तुमसे कहूँ तो प इस पर सबने कहा, तो क्या तू परमिश्वर का पुत्र है? उसने उनसे कहा, तुम आप ही कहते हो, क्योंकि मैं हूँ. तब उन्होंने कहा, अब हमें गवाही का क्या प्रियोजन है? क्योंकि हमने आप ही उसके मुह से सुन लिया है. लुका रचित सुसमचार तैईस्वा अध्याय तब सारी सभा उठकर उसे पिलातुस के पास ले गई, और वे यह कहकर उस पर दोश लगाने लगे, कि हमने इसे लोगों को भैकाते, और कैसर को कर देने से मना करते, और अपने आपको मसीह राजा कहते वे सुना है. पिलातुस ने उससे पूछा, क्या तू यहोदियों का राजा है? उसने उसे उत्तर दिया, कि तू आप ही कह रहा है. तब पिलातुस ने महायाजकों और लोगों से कहा, मैं इस मनुश में कुछ दोश नहीं पाता, पर वे और भी द्रठता से कहन लगे. यह गलील से लेकर यहां तक सारे यहुदिया में उपदेश दे दे कर लोगों को उसकाता है. यह सुनकर पिलातुस ने पूछा, क्या यह मनुश्य गलीली है? और यह जानकर कि वे हिरोदेश की रियासत का है, उसे हिरोदेश के पास भेश दिया, क्योंकि उन दिनों में वे भी यरुशले में था. हिरोदेश इश्यू को देखकर बहुत ही प्रसंध हुआ, क्योंकि वे बहुत दिनों से उसको देखना चाहता था. इसलिए कि उसके विशय में सुना था, और उसका कुछ चिन्ध देखने की आशा रखता था. वे उससे बहुतेरी बाते पूछता रहा, पर उसने उसक कुछ भी उत्तर न दिया, और महायाजक और शास्त्री खड़े हुए तन मन से उस पर दोश लगाते रहे. तब हिरोदेश ने अपने सिपाहियों के साथ उसका अपमान करके ठथों में उड़ाया और भढकीला वस्तर पहना कर उसे पिलातूस के पास लोटा दिया. उसी दि और लोगों को बुलाकर उनसे कहा, तुम इस मनुश को लोगों का भैकाने वाला ठहराकर मेरे पास लाए हो, और देखो, मैंने तुम्हारे सामने उसकी जांच की, पर जिन बातों का तुम उस पर दोश लगाते हो, उन बातों के विशे में मैंने उसमें कुछ भी दोश नह इसलिए मैं उसे पिटवा कर छोड़ देता हूँ। तब सब मिलकर चिला उठे कि इसका काम तमाम कर और हमारे लिए बरब्बा को छोड़ दे। यही किसी बलवे के कारण जो नगर में हुआ था और हत्या के कारण बंदी ग्रह में डाला गया था। फर पिलातुस ने इसलिए मैं उसे पिटवा कर छोड़ देता हूँ। परंतु वे चिला चिला कर पीछे पड़ गए कि वे क्रूस पर चढ़ाया जाए और उनका चिलाना प्रबल हुआ। सो पिलातुस ने आगया दी कि उनकी बिंती के अनुसार किया जाए। और उसने उस मनुष को जो बलवे और हत्या के कारण बंदी ग्रह में डाला गया था। और जिसे वे मांगते थे छोड़ दिया। और इश्यू को उनकी इच्छा के अनुसार सौप दिया। जब वे उसे लिये जाते थे तो उन्होंने शमान नाम एक कुरेनी को जो गाउं से आ रहा था पकड़ कर उस पर क्रूस को लाद दिया कि उसे इश्यू के पीछे पीछे ले चले। और लोगों की बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और बहुत सी स्त्रियां भी जो उसके लि बालकों के लिए रो क्योंकि देखो वे दिन आते हैं जिन में कहेंगे धन्य हैं वे जो बांज हैं और वे गर्भ जो न जने और वे स्तन जिन्होंने दूध न पिलाया। उस समय वे पहाडों से कहने लगेंगे कि हम पर गिरो और टीलों से कि हमें धाप लो क्योंकि जब व वे और दो मनुष्य को भी जो कुकर्मी थे उसके साथ घात करने को ले चले। जब वे उस जगह जिसे खोपली कहते हैं पहुचे, तो उन्होंने वहाँ उसे और उन कुकर्मियों को भी एक को दहिनी और दूसरे को बाई और कुरूसों पर चढ़ाया। तबीश्य ने कहा, हे पिता, इन्हें क्षमा कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या कर रहे हैं, और उन्होंने चिख्या डाल कर उसके कपड़े बांट लिये। लोग खड़े-खड़े देख रहे थे, और सरदार भी थठठा कर-कर के कहते थे, कि इसने औरों को बचाया, यदि यह परमिश्वर का मसी है, और उसका चुना हुआ है, तो अपने आपको बचा ले। सिपाही भी पास आकर और सिरका देकर उसका ठठा करके कहते थे, यदि तू यहूदियों का राजा है, तो अपने आपको बचा, और उसके ऊपर एक पत्र भी लगा था, कि यह यहूदिय का राजा है, जो कुकरमी लटकाए गए थे, उन में से एक ने उसकी निंदा करके कहा, क्या तू मसी नहीं, तो फिर अपने आपको और हमें बचा, इस पर दूसरे ने उससे डांट कर कहा, क्या तू परमेश्वर से भी नहीं डरता, तू भी तो वही दंड पा रहा है, और ह हम तो न्यायानुसार दंड पा रहे हैं, क्योंकि हम अपने कामों का ठीक फल पा रहे हैं, पर इसने कोई अनुचित काम नहीं किया, तब उसने कहा, हे इशु, जब तू अपने राज्य में आए, तो मेरी सुधी लेना, उसने उससे कहा, मैं तुझ से सच कहता हूं, कि आज ही तू मेरे साथ स्वर्ग लोक में होगा, और लगभग दो पहर से तीसरे पहर तक सारे देश में अंधियारा चाया रहा, और सूर का उजियाला जाता रहा, और मंदिर का पर्दा बीच से फट गया, और इशु ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा, हे पिता, मैं अपनी आत्मा तेरे हाथों में सौपता हूँ, और यह कहकर प्राण छोड़ दिये। सुवेदार ने जो कुछ हुआ था देखकर परमेश्वर की बढ़ाई की, और कहा, निश्चे यह मनुष्य धर्मी था, और भीर जो यह देखने को इखटी हुई थी, इस घटना को देखकर छा और देखो, युसुफ नाम एक मंत्री जो सज्जन और धर्मी पुरुष था, और उनके विचार और उनके इस काम से प्रसन न था, और वह यहुदियों के नगर अर्मतिया का रहने वाला और परमेश्वर के राज्य की बाट जोने वाला था, उसने पिलातुस के पास जाकर येश्यु की लोथ मांग ली, और उसे उतार कर चादर में लपेटा, और एक कबर में रखा, जो चटान में खोदी हुई थी, और उसमें कोई कभी न रखा गया था, वह तयारी का दिन था, और सब्द का दिन आरम होने पर था, और उन स्त्रियों ने जो उसके साथ गलील से आई थी, पीछे-पीछे जाकर उस कबर को देखा, और यह भी कि उसकी लोथ किस रीती से रखी गई है, और लोटकर सुगंधित वस्तुएं और इत्र तयार किया, और सब्द के दिन तो उन्होंने आग्या के अनुसार विश्राम किया. लुका रचित सुसमचार चौबीस्वा अध्याए तो देखो दो पुरुष जलकते वस्तर पहने हुए, उनके पास आख़े हुए, जब वे डर गई और धर्ती की ओर मुह जुकाए रही, तो उन्होंने उनसे कहा, तुम जीवते को मरे हुव में क्यों हूरती हो, वे यहा नहीं, परन्तु जीवठा है, स्मरन करो, कि उसने ग भाया जाए, और तीसरे दिन जी उठे, तब उसकी बातें उनको स्मरन आई, और कबर से लोटकर उन्होंने उन ग्यारहों को और और सब को ये सब बातें कह सुनाई, जिन्होंने प्रेरितों से ये बाते कहीं, वे मरियम मगदलीनी, और यूअनना, और याकुब की माता मरि और उनके साथ की और स्त्रियां भी थी, परंतु उनकी बातें उन्हें कहानी सी समझ पड़ी, और उन्होंने उनकी प्रतीती न की, तब पत्रस उठकर कबर पर दौड गया, और जुक कर केवल कपड़े पड़े देखे, और जो हुआ था, उससे अचंभा करता हुआ, अपन और वे इन सब बातों पर जो हुई थी, आपस में बात्चीत करते जा रहे थे, और जब वे आपस में बात्चीत और पूछ पाच कर रहे थे, तो ईश्यू आप पास आकर उनके साथ हो लिया, परंतु उनकी आखें ऐसी बन कर भी गई थी, कि उसे पहचान न सके, उसने उन पास नाम एक व्यत्ती ने कहा, क्या तु यरुशले में अकेला परदेशी है, जो नहीं जानता कि इन दनों में उसमें क्या क्या हुआ है, उसने उनसे पूछा कौन सी बातें, उन्होंने उससे कहा, येश्यू नासरी के विश्या में जो परमेश्वर और सब लोगों के नि पूस पर चढ़वाया, परंतु हमें आशा थी कि यही इसरायल को छुटकारा देगा, और इन सब बातों के सिवा इस घटना को हुए तीसरा दिन है, और हम में से कई स्त्रियों ने भी हमें आश्चरि में डाल दिया है, जो भोर को कबर पर गई थी, और जब उसकी लोथ न पाई, तो यह कहती वी आई कि हमने स्वर्ग दूतों का दर्शन पाया, जिनों ने कहा कि वह जीवित है, तब हमारे साथियों में से कई एक कब्र पर गए, और जैसा स्त्रियों ने कहा था वैसा ही पाया, परंतु उसको न देखा, तब उसने उन से कहा, हे निर्बुधियो और भविश्दक्ताओं की सब बातों पर विश्वास करने में मंद मतियो, क्या अवश्य न था कि मसीह ये दुख उठा कर अपनी महिमा में प्रविश करे, तब उसने मूसा से और सब भविश्दक्ताओं से आरंभ करके, सारे पवित्र शास्त्रों में से अपने विश्य मे की बातों का अर्थ उन्हें समझा दिया, इतने में वे उस गाउं के पास पहुँचे जहां वे जा रहे थे, और उसके ढंग से ऐसा जान पड़ा कि वे आगे बढ़ा चाहता है, परंतु उन्होंने यह कहकर उसे रोका, कि हमारे साथ रहे, क्योंकि संध्या हो चली है, और दिन अब बहुत ढल गया है, तब वे उनके साथ रहने के लिए भीतर गया, जब वे उनके साथ भोजन करने बैठा, तो उसने रोटी लेकर धन्यवाद किया, और उसे तोड़कर उनको देने लगा, तब उनकी आखें खुल गई, और उन्होंने उसे पहचान लिया, और वे हमारे मन में उत्तेजना ना उत्पन हुई, वे उसी घड़ी उटकर यरुशलेम को लोट गए, और उन ग्यारहों और उनके साथियों को इखटे पाया, वे कहते थे, प्रभु सचमुच जी उठा है, और शमाउन को दिखाई दिया है, तब उन्होंने मार्ग की बातें उन् के बीच में आखड़ा हुआ, और उनसे कहा, तुम्हें शान्ती मिले, परंतुवे घबरा गए, और डर गए, और समझे कि हम किसी भूत को देखते हैं, उसने उनसे कहा, क्यों घबराते हो, और तुम्हारे मन में क्यों संधे उठते हैं, मेरे हाथ और मेरे पाउं को देखो कि मैं वही हूँ, मुझे छू कर देखो, क्योंकि आत्मा के हड़ी मांस नहीं होता, जैसा मुझ में देखते हो, यह कहकर उसने उन्हें अपने हाथ पाउं दिखाए, जब आनंद के मारे उनको प्रतीती नहुई, और आश्चर करते थे, तो उसने उनसे पूछा, क्या यहा तुम्हारे पास कुछ भोजन है, उन्होंने उसे भूनी मचली का टुकड़ा दिया, उसने लेकर उनके सामने खाया, फिर उसने उनसे कहा, यह मेरी वे बाते हैं, जो मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए तुमसे कही थी, कि अवश्य है कि जितनी बाते मूसा की विवस्था और भविश्दक्ताओं और भजनों की पुस्तकों में मेरे विशय में लिखी हैं, सब पूरी हों, तब उसने पवित्र शास्त्र बूजने के लिए उनकी समझ खोल दी, और उनसे कहा, यह लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा, और तीसरे दिन मरे हुँँ में से जी और यरुशलिम से लेकर सब जाकियों में मन फिराओ का और पापों की क्षमा का प्रचार उसी के नाम से किया जाएगा, तुम इन सब बातों के गवहा हो, और देखो, जिसकी पृतिग्या मेरे पिताने की है, मैं उसको तुम पर उतारूँगा, और जब तक स्वर्ग से साम पर्थ न पाओ, तब तक तुम इसी नगर में ठेरे रहो, तब वे उन्हें बैतनिया तक बाहर ले गया, और अपने हाथ उठाकर उन्हें आशीश दी, और उन्हें आशीश देते हुए, वे उनसे अलग हो गया, और स्वर्ग पर उठा लिया गया, और वे उसको दंडवत क करके बड़े आनंद से यरिश्लेम को लोट गए, और लगातार मंदिर में उपस्थित होकर परमेश्वर की स्तुती किया करते थे.